कि यह इधर और कि आ रहे हैं यहां पर भी आ जाएगा डूंड वरी मैं नहीं चालू कर रहा जब तक एड़ेस्ट ना हो जाए टेंशन मतलो लेख शली समिहीं तर्फॉबस्ट अचिर्णाओ रहा जाएगागा जेंशन धूल हम जाएगागा रहागा गया अइन डिया है कि बैक निकल के जब बैक निकल गया दो तीन को मुझ को मारे गाटो पैक निकल के आराम से गाइस शबसे मेले बात तो थेंक यू तो अल फ्यू एक मिनट एक मिनटे एक मिनटे गूट कि सबसे मेली बात तो थैंक यू सो मच तो अलव यू फॉर बहुत सारा प्यार दूसरा एक दो दिन दो क्योंकि क्या हो रहा है कल भी हम लोगे ने रिक्वेस्ट किया बहुत सारे क्लास को रिक्वेस्ट किया is it possible for another bigger space इसी के लिए अगर आप लोगों से बहुत सारे लोग सकता हूं बहुत अच्छे से क्योंकि मैं कुछ इस प्रसेस से गया हूँ राइट बट नुकसान किसी का नियुक्त की गारेंटी में देता हूं बहुत मेरे को और एक बैर वापस पढ़ाना पड़ जाए बटब तकलीफ नियुक्त नियुक्त इस बात का गारेंटी है सुलेरे स्टार्ट को थे दन गोट बत शे गुट्रमाणवि है आया रम जानी है या वापस बोले बाप जा बनान अएक मेंड़ेक लिए यादा रहा है लुटक नलगल ने बहुत कुछ पढ़ा वा याद आ रहा है चलीट सबसे पहले याद कर दें अगर आपको याद तो हमको चार वर्ड पढ़ने थे, Income Tax Act 1961, अगर किसी बच्छे का पहला दिन है तो बेटा बुरा नहीं मानना, आप लोगोंने कल का लेक्षर जरूर देखना, ठीक है? अच्छा, Income Tax Act 1961, हमें चार वर्ड पढ़ने थे, लेकिन ऐसी तरह ऐसा आप कहा गया है, कि कलम सिर्फ ए की शब्द पड़ पाए वो शब्द का नाम था एक येस चलिए शुरुवात करते हैं वापस से तो साल था वो जिस साल में उस वक्ति ने वो लेकर आया था 1860 Sir James Wilson is he also called as father of income tax yes अच्छा लेकिन यह हाँ हाँ here that the third man India श्याय था पांट साल के लिए अच्छा लाया क्यों था क्या रिकवर करना था हम वो हंगो कौस्ट निधिय है इसके बाद अगेए 19 blamed के DRव का मारा оказ Ireland करना है इसके बाद अगर आपको याद हो तो 1919 में Government of India Act पास हुआ था Yes or No? फिर 1919 में Government of India Act पास होनी के बाद में Central Board of Revenue भी बना था अगर मुझे याद है तो Then 1922 में पहली बार वह आया था हाँ Income Tax Act पहली बार 1922 में आया था इसके बाद रहाली आजादी और आजादी के बाद हमने पहली बार इस act को change करके आज के स्वरूप में लेकर के आया we called it as income tax act 1961 act आया 61 में rules आये ऐसा इस सवाल का जबाँ हमें कल भी नहीं मिला था आज ढूंते शायद मिल जाये पर आपको पता है मैं average बच्च जब तक थे सब्राइब हुआ आए कि अरे मैं कहा रहा हूं बस यह दो चीज पढ़ लो और कुछ पढ़ने की जरूत नहीं और भी कुछ पढ़ना पढ़ेगा अरे वह पढ़ते हैं हाँ नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन इसु करता है सेंट्रल गवर्मेंट अहां आरे आरे फेस्बुक नोटिफिकेशन इसु में आ रही है सर्कुलर इस क्लारिफिकेशन ओफ इनी डाउट इस सर्कुलर मैंडेट्रियं डिपार्ट्मेंट सर्कुलर इस मनेट्रियं ब्रावो अच्छा मुझे बात बतिके और सिक्स मुंस ब्वर एक्जाम आरे अपलिकेबल अच्छा जी याने अगर जब भी मुझे बना होगा मुझे सब्सक्राव मुझे बातरा होगा मुझे रूट्बिकेशन बना होगा मुझे सेल के लिए मुर्णा होगा मुझे के लह पीना होगा क prevention as a यूंप आख यह विधो एक DR आ रहे है सुझाट न॥ को वैसिस पे लगता है प्रोग्रीक्रीस का मतलब है सूसरा है और हाइसर नियुक्ष दिन वह今天 सब्सक्राइब को बोल रहे थे कि मेरे भाई मेरे बाद सुन यह जो नोटिफिकेशन नहीं और एक्ट है अगर कभी दोने जगा लगए तो वह बोले आग्ट जितेंगे समझाओ ने वह बोल रहे थे तो एक्ट जित जाएगा जितेंगा एक्ट कौन जितेंगा मेरे बच्चा बहुत बढ़िया चलो अच्छा मैं क्या बोल रहा हूं मेरी बात एक और सुनो तीन विंग होते हैं लॉव मेकर लॉव इंप्लिमेंटर लॉव इंटरप्रिटर क्या से लॉव इंप्लिमेंटर इंप्लिमेंट करता है इंप्लिमेंटेशन में दिक्कत है तो नोटिफिकेशन हैं सर्किलर आता है अगर कोई पॉइंट पर नोटिफिकेशन सर्किलर नहीं है और इस पर डिस्पूट है तो क्या आजाता है केस लॉव यहां तक के क्लियर है मालि क्या हग है तुम्हें यह हग से कुछ समझ आया था आर्टिकल 265 पर गए थे बिटा कॉंस्ट्यूशन के येस आर्टिकल 265 आहाहा क्या शब्द थे आहाहा क्या शब्द थे जब तक के कोई इह जब तक क्या करे तक कर पाओगे या तो कुछ क्लेक्ट कर पाओगे क्या टैक्सेस थे तभी जाके कुछ लगा पाओगे या collect कर पाओगे क्या taxes बरवर है ना तो law होना चाहिए मतलब कोई act के बहर तो रात में 8 बजे देश के प्रसान मंत्री जी कहते है भाई और बहनो रात 8 बजे से मैं यंग टैक्स लगाऊंगा ऐसा पॉसिबल है आप पॉसिबली नहीं है चलिए इसके बाद दूसरी बात करते ए लो टैक्स लोगे लिवीड लवीड मतलब लगाना का लेक्ट मैंटलब सिर्करी भी विऴ다 प्यार से दे दिया तो नहीं तो बहुत बढ़िए बच्ची इसके बार हम लोगों ने देखा था no taxes can be अभी लेड़ेड और कलेक्टेड एक सब आड़िट अव्लों तो अथो टृट्वर्टी मतलब अगर पार्लेमें शेशन नहीं यह थो हमने यहां तक का सब कुछ पढ़ लिया था यहां तक का सब कुछ क्लियर मालक आठिकल टूफर्टीफाइब भी पढ़ लिया था आर्टि प्लीज सभी बच्चा मेरे साथ प्लीज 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 आर्टिकल नंबर 265 पर वापस आए एक मिनिट नए नए ये रिविजन बाकिया याद होगा तो यह जो अथारेटी दी थी क्या एक ही व्यक्ति के हाथ में देदी थी या डिवाइड कर दी थी हां सब कुछ एक के हाथ में नहीं देना बेटा बहुत लुटता है समझे रहें ना बात हां तो आर्टिकल 246 शेडूल 7 ने कुछ पावर किसके हाथ में दिये सेंटर कुछ पावर किसके हाथ में दिये स्टेट और कुछ पावर किसके हाथ में दिये बोट के हाथ में दिये राइट हां त कि अग्रिकल्चरल इंकम पर वो नहीं दे सकता इसंट इट चलो बहुत बढ़िया विटे येस एग्रिकल्चर पर टैक्स कलेक करने का पावर सेंटर के पास है या स्टेट के पास है चलो तुम जीते हां एक में याद आ रहा है मैं को याद आ रहा है मुझे ना दरिशन सर कह दूसरे वर्ड फ़ड़ जाते हैं आज हम दूसरे वर्ड लड़ पर विड़ जाते हैं आज हम दूसरे वर्ड्ब पर बच्चे मेरे बच्चे अगर तुम्हें यादो तो नो टैक्सेस आर्टिकल 265 पर वापस पहुचे आर्टिकल 265 पर प्लीज वापस जाएं सेक्षन कंटेंस प्रोविजन ओफ लॉव जी एक्ट इस डिवाइड इन्ट वेरियस सेक्षन एंड सेक्षन कंटें प्रोविजन ओफ लॉव यस जैसे इसे बहुत सिंपल सरी के से समझे हमारे घर पर अल्मीरा होता है ऑल्मीरा हर जगर चीजे रखने के लिए अलग अलग सेक्षन है ज्वैलरी के अलग box, pants के लिए अलग suits के लिए अलग यून भाकी चीजों के लिए अलग उन्होंने क्या किया एक Act को अलग अलग sections में ड़ईड किया और sections के अंदर में ला लिखा प्रविजिन अप्रविजिन अप्रविजिन आएगा या आपको लॉग के अंदर में आएगा कि उसके पावर्ज अथोरिटी इस दिफरेंट है अब इन दोनों का मीनिंग क्या होता है सिंपल शब्दों में समझाओ आपको जेल की सजा दे सकता है अड़ जोगों की बीच के इशु तो वह सॉल कर रही सकता है लेकिन एक को जेल भी भीजने का राइट कोट रखता है जबकि ट्रिमिनल आप दोनों के बीच के इशु तो सॉल कर सकता है लेकिन आपको जेल नहीं बेच सकता जुडीशल, क्वासी जुडीश्यल समझ मही बाद तो जुडीशल अतौरिटी क्या होता है आपको जेल भीजने के पावर रखता है क्वासी जुडीशल आपके issues तो solve कर सकता है जेल नहीं बेज सकता अब आपने पूछो बात निकली है तो दूर तक जाएगी बोलो फिर court or tribunal क्यों बना है पूछो क्यों तारीक पे तारीक पे तारीक आप सोचके देखे थे मालिक हमारे देश में कितने ही court है और court के अंदर में कितने cases spending है whether court is able to handle the whole cases answer is no and that is the reason tribunal नाम की एक authority बनाई जो क्या करेगी, केसस को तो हैंडल कर लेगी, पर जेल दे भीजने का राइट नहीं है, इसी के लिए अपना वर्कलोड कम करने के लिए उन्होंने एक सब बॉड़ी बना दी ट्रिबिनल, राइट, चलिए, इंकम टाक्स एक्ट 1961, हाँ जी, जी, सर, नाइंटीन, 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 गॉर्मेंट अफ इंडिया, आप आए जिसमें इन्डन गॉर्मेंट से रिलेटेर पावर, वे इन डेलिगट किये गया थे, राइट, हला कि इसका टैक्स से कोई लिए लिए ने नहीं, उन्होंने से गॉर्मेंट उप बना था, ज तो प्विलकुल बरभर है मादम, बट जब आप गूट्स बाय करती है, इसके उपर टाक्स प्राइट ग्रॉड प्राय रहे हैं, जिसका जो क्रेडिट है यह आपको मिल जाता है, आप जो जो कोई गूड्स बाय करती है, तो इस पर एचज दिसाटी लग क्या आता है, तो ते मैं इधर ही अवेलेबल हूँ, don't worry, so income tax act 1961, अब हम किस word पर जा रहे है, tax, चलिए, tax word के उपर चलते है, यही word आपका pending है, शायद कहां मैं आपको बताता हूँ, article 265 देखो, article 265 में हमने एक word है, जिसको अब तक नहीं तोड़ा, वो है taxes, हाँ हाँ, हाँ, चलो, आगे चलते है और समझते हैं, sir, क्या tax में सिफ tax collect होता है, या सरचार्ज भी होता है, और sess भी होता है, practically, जब हम tax की बात करते हैं, तो हम tax और duty की भी बात करते हैं, और at the same time, हम tax, सरचार्ज और sess की भी बात करते हैं, जब हम tax की बात कर रहे हैं तो technically either we mean a direct tax और indirect tax जब हम tax की बात कर रहे हैं तो essentially यह direct tax भी हो सकता है इंडिरेक टैक्स भी हो सकता है विकास वहाँ पर लिखा था no taxes can be collected और levied तो यह direct tax भी हो सकता है indirect tax भी हो सकता है पर आपको तो पता है मैं average बत चाहूं यहां से हमें एक और सवाल मिला यहां से हमें एक और सवाल मिला types of taxes दो प्रकार के tax होते है एक होता है direct दूसरा होता है indirect yes or no अब दोनों के बीच में फरक क्या है दोनों के बीच में फरक क्या है चलिए direct tax is paid by person directly direct tax is paid by person directly यह उसकी personal income पे होने वाला tax है यह उसकी personal income पे होने वाला tax है that is called as a direct tax जबकि indirect taxes is collected from another person and paid to government collected from another person and paid to government let me give you a simple clear definition understand CA विजा ने अपने client को charge किये 10 lakh रुपीज बरे बरे CA विजा ने अपने client को charge किये 10 lakh रुपीज इस 10 lakh रुपीज पे क्या bill 10 lakh का ही बनता है answer is no इसके उपर वो लोग क्या add करके देते GST इसके उपर वो क्या add कर देगा GST goods and services tax right so let's say 18% के हिजाब से कर GST है तो 1 lakh 80,000 add हो जाएगा और टोटल 11 lakh 80,000 का bill क्या कर देगा विजा रेस कर देगा इसे हम कहेंगे invoice बरबर है अब मेरी बात को बड़े जहान से सुनिएगा विजा का service charges कितना है मेरा बच्चा 10 lakhs 10 lakhs right इस पर GST element कितना आया 1 lakh 80,000 18% के इसाप से सबोस करके चलते हैं so 1 lakh 18,000 का टोटल बिल रेस हुआ विजा की income 1 lakh 80,000 हुए क्या विजा की income 11 lakh 80,000 हुए क्या नहीं ये 1 lakh 80,000 विजा ने collect करके किसको पे करना है पे टू गवर्मेंट तो आप जब डॉमिनोज में जाते हो मेगडी में जाते हो राइट वाह पर पिजा 79 रूपीज कही रहेगा या बर्गर वाटवर 50 रूपीज कही रहेगा लेकिन यू दू नाट पे जस्ट फिफ्टी रूपीज यू आल्सो पे अडिशनल अमाउंट और यू पे इट CGST, SGST, इन शॉट GST यह GST आप से कलेक्ट करके वो क्या कर रहा है सरकार को दे रहे हैं इसमें आपका कोई रोल नहीं है अब विजय ने कितने कमाई ये बताओ विजय ने 10 लाक रुपीज कमाई लेकिन इस 10 लाक में विजय के एक्सपेंसेज हुए लाइक विजय ने का ओफिस रेंट गया वन लाक रुपीज का सालरी गया फिफ्टी थाउजन रुपीज का और अगर एक्सपेंसेज गये फिफ्टी थाउजन रुपीज के मतलब इस 10 लाक को कमाने के लिए विजय का इंकम कितना हुआ अब अपना PNL को इमाजन करके देखो PNL में सेल्स यार रिसीट आएगा अरे वरीबडी ओल इंकम सार क्रेडिटेट वाली बात होती है तो टेन लाक रुपीज इधर चले गए यस अब आपको दो लाक रुपे डेबिट हो गए आपका प्रॉफिट कितना बचा आपको क्या लगता है विजय कि ये परसनल इंकम हुई या नहीं हुई ये एट लाक रुपीज पे विजय को क्या देना है इंकम टैक्स इदिए निंकम विजी जिसे इंड वाद इंकम रिशीट माइनस एक्षपनसेज इंकम तो अब आप मुझे एक बात बताईए अस फार अस इंडरेक टैक्स में मेरे जेब से कुछ गया क्या we have collected it from another person and paid to government जबकि direct taxes में जो कुछ गया हो किसके जेब से गया मेरे जेब से गया so direct taxes is a personal tax direct tax is a personal tax जबकि indirect tax is a impersonal tax it is पेल भापर सन तयरेक्थल लजी इस चलेट द ज, पर अन अधर पर सन, पेड़् तो गोर्वर्मेंट. So, direct tax is a personal tax, while indirect tax is a impersonal tax. पॉइंट न्मोर डू डारेक्ट टैक्स इस पेट बय परसन डारेक्ली उसको खुद की इंकम पर देना होता है वो किसी और से Landship नहीं कर रहा पेट बय परसन डारेक्ली जबकि इंडारेक्ट आक्स इस कलेक्टेड फ्रमनादर यह मतलब है आदमी को दो तरफ से मर 나 मोता है हां एक तरफ से घरवाले मारते हैं दूस्सरे तरफ से दोस्ट ने घरवाले बोलते हैं तो पढ़ी ना दोस्ट भाई तू तो रैंक में अंडल बोलते हैं नहीं बोलते हैं बोलते हैं भाई तु तो रैंक में है एंड वी लाइक जाओ सालो दोनों अच्छा जी सट डायरेक टैक्सस को एड्मिनिस्टर कौन करता है चलो तीसरा डिफेंस आप खुद बिता सकते हो अब अगर तुम पढ़के आए होंगे बारेक टैक्सस को एड्मिनिस्टर कौन करता है एड्मिनिस्टर बाइड्मिनिस्टर बाइड्मिनिस्टर बाइड्मिन आइक और सवाल मेरे मन नारे बहुत जोर से आ रहा है पूछा कुछू क्या को पढ मत जोर से आ फुरिबर्वन क पर परण के होते और इंड़्यक्ट आक्स्स पुछे चल के चलिए मैं हिस्ट्री बताता हूं दो मिनट आप पे निच्छे भी रख दोगे तो कोई प्राब्लम ने डारेक्ट अक्सेस के अगर बात किया गया है तो डारेक्ट अक्सेस आप यकीन नहीं मानेंगे भारत एक ऐसा देश भी रहा है जिसने मरने पर भी टैक्स लिया है इत्तो सा भी नहीं समझाया है ना मैं क्या बोल रहा हूं आखिर मरने पर कोई कैटी से टैक्स ले सकता है है ना सुनिए और देगा कौन हाँ वो तो चले गया तो अच्छिए मैं रिसपेट जाने वालत चले गया अबताता हूं को अपको पदहाएं हमयशा से भारत को कहा गया सोने की चिडिया कियो कहा गया है कि यहां का हर वेक्टिव वखती अमीर हुआ करता है चिर मैं तो हमेशा कहताँ और कॉमर्श टुडेन नवाब होता है साह से रुप्य का से कुछ नहीं वह ने कुछ नहीं करोगे तुम मुनना डेट में अधालोगे और प्रेट में डालोगे तुम ने भी किया एक लाक रुप्यद पहली एंट्री याद कुरे मारे अकॉंट्स तुमने पड़ा था आपिटल इंट्रडूस वन लाग, I think समने वन लाग के इंट्रडूस किया था, कहां से हैं, नवाभी समझ रहे हो, नवाभी समझ रहे हो अपनी, पैसे ऐसे हैं नहीं, एक लाख रुपे ला ला लिए, कहां से, आपड़ीड गर्शचि कैपर कायारती, देवेउरन टाबस दिर अरेक ट अरे अटाब संट्रेपकारि, पहला हुक रहिए, पहला हुआ कर्ता था, इंकम टैक्स, जो आज भी था, बर करारा है, चलरहा है, एक तैक्स हुआ कर्ता था, सीसट्टथ रूटी, तेक्स वा-ठार कर बिलीव मेरे अलावा तुमको यह कोई बताएगा नहीं इद मरने टेक्स हुआ करता ता पुछो कैसे डेखिए वोता यह था कि आदमी ने पैसे कमाया जैसे सपो आसे पैसा कमाया वो इंकम टैक्स भरता था अब इंकम कमाने के बाद वो क्या करता अब यह इंकम को खरो जाकि आदमी सोचता है कि यार पैसा कमाओ पैसा कमाओ पैसा कमाओ इस सक्कर में कई बार वो अपना जीवन साथ ही ढूंडना भूल जाता है जैसे यहां पर कई लोग होंगे हन्मान जी की जै बात समझना बरेवर बजाएंग बली के भखतोंगे साहब कि समय जों मेरी बात को रहेट अब विचारे यह लों कितने मश्गूल होते हैं अपनी चीजों में रहीट कि इनको बाकी चीजों का टाइमे नीमीलते आप परचुनिती नीमिलती कुछ को टाइम नहीं मिलता है कुछ को अपर्चुनेटी नहीं मिलती अब यह विचारे पैसे तो कमा लेते हैं यह करेंगे क्या पैसे का यह बताओ कि एवरी किंग में नहीं कि यो किसी पर उडा सके है आपद समीधर नहीं समीधर मेरी इसे शायरी से चाहूंगा जरत गौर से सुनना अधितुम सही मूड में आ हुआ कि हर उम्र में होते हैं शौक जुदा-जुदा कि हाड़ उम्र में होते हैं शौक ज luminosa जुदा प्रहले खिलोने फिर माशू का फिर रुटबा और्फिर खुदा-खुदा जार तो इस भी मिंब एससार लाइफ के बहुत ने कि लिए देले करना कैसे पता नहीं था उसके का करना के तो समझ किसी को नहीं रहा था पहले खिलाने फिर माशू का आप जिस तैम में हो ना माशू का चाहिए समझा रही बत रहीट एक है रुदबा अब चाहिए भाई को चाहिए फुलिजद अपने दादा जी वाली काड़े कि क्या करते रहते जीवन में इतनी भागदोर सुबह साथ वजे से आराम करो भगवान का नाम लो हर उम्र में होते हैं शौक जुदा जुदा पहले खिलोने फिर माशू का माशू का मतलब प्यार जिसको इतनी उर्दु नहीं आती कोई बात नहीं फिर रुटबा अब चीए एक स्टेटस राइट और फिर खुदा-खुदा तो ठीक उसी तरीक से लोग क्या करते थे इंकम कमाते थे इंकम पर इंकम डाइक्स देते अब यह पैसा जो इंकम से आगया इससे यह प्रतित अ योट करिड़ते थे एक फियोट करीट करीड़्द करीड़े ज?लोरी श करीड़ती थे इसके ऊपर सर्कार लगा दे Strength आपने रि ष्चक ने लग रहा सेम इंकम दो बाल टैक्स हो गही है। पहले तुम्हारे इंकम करें इसके पर इंकम टाक्स दे दिया आप जब यह इंकम कम आई इससे वेल्ट बनाई अगर तुमारे पास वेल्ट 20 लाक रुपीज से उपर की होती थी तो तुमारे उपर वेल्ट टैक्स भी लगता जिवन बर इस आदम ने अपनी हो ऐसी तैसी कर आ हो आएगे जीवन बर इस आदम ने अपनी पर इसी टैसी कर आए वेल्ट बनाई और बनाने के बाद वह एडर यह एynनल वो गुजर जाता था और एसके बच्चे केपास जाती थी इन्हरिटेंस में? जैसे वो गुजरा इन्हरिटेंस में यानो प्रपरटी बच्चे के पास गरी इन्कम डेपाट्मिन्ट और जाता था ... आक्चलि वी रहे गौह धो शम्तिंग ... तरहां बश्चान टाग्ट को अब आप क्यों आई है मुझे तुमसे कुछ यह था I am indus a actually तुमने इतना कुछ receive किया है without doing anything so you have received estate of your dad yes so we need estate एक मिनिट उसने इन जब उन्होंने यह कमाया था तब उन्होंने इस पर इंकम टैक्स भी दिया इस पर वेल्थ टैक्स भी दिया अफ़े मर गये तब भी तुमको खुछ चाहिए तुमको उनसे नहीं चाहिए वो तो जा चुकिये है अब आप समय जए वरी बात को वह तो जा चुकिये पर यह मिला किसको तुमको मेला मुझको भी चाहिए नहीं जैए तुम देना तुम देना जैए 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 आप देना आप समय जए प्रॉब्लम क्या था देश के साथ इस तरह के ड्रेकोनियन टाक्स ने भारत को बहुत लूट आए आदमी आता था पहले इंकम कमाता था वो इंकम टाक्स देता था इस से उसने अगर वेल्ट बना ली मान लो मैंने एक लास लिया थोड़े बाद पैसे आ गए इस से मैंने एक प्रॉपर्टी खड़ी कर दी तो भारत सरकार मेरे से वेल्स टैक्स लेती थी मेरे जाने के बाद यह प्रॉपर्टी अगर बच्चे के पास चले गए तो जिसके पास गई उससे क्या लेते थे एस्टेट डिवूटी अगर्ने पर भी टैक्स था इधर जीवन में समय दारी बात और चौथा एक वाल टैक्स हुआ करता था मान लो यहीं चीज़ किसी ने किसी को गिफ्ट में दे दी रइट मेरे बाबों ने छोना ने खाना खाया रइट तो यह यह कहने के अलावा को इस्ट में भी कुछ दे पर दी थीया तो इसके अपर क्या लग जाता था किफ्ट है- बात समझे रहो, so gift tax, चार अलग अलग प्रकार के tax हुआ करते थे, direct taxes के अंदर में, over the period of time, सरकार को समझ में आ गया है, कि हम तो लोगों को, हाहा, देवकू बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, हाँ वो ही जो आपने समझा, क्या बना रहे हैं, देवकू बना रहे हैं, अशलील नहीं करते, we just, समय नहीं, हम लोग चोरी नहीं करते, we just get inspired, कोई दूसरा कुछ कर रहे हैं, हम बस उसे inspired हो जाएं, चोरी और ही नहीं करते हैं, हम लोग समझ नहीं बात को, भारत सरकार को समझ में आ गया, कि हम तो लोगों को, हाहा, बेवकू बना रहे, उनने इसको उठाय और इसको कर दिया, abolish, इसको उठाया, इसको भी कर दिया, abolish, इसको उठाया, इसको भी कर दिया, abolish, यहने एक समय था, जब यह हुआ करते थे, पर अब यह तीन हट गए, और direct access के नाम पे सिर्फ income tax बच गया, समझ में, आया क्या, लिको ना भूई, यह उन दिनों की बात है, यह जो है, यह 80's में लगता था, यह तो अभी 2017 में खतम हुआ है, wealth tax, और gift tax को 2000, if I'm not wrong, 7-8 के इंदर में ही खतम कर दिया गया था, तो यह बहुत पुरानी बात हो चुकिये, बढ़ाँ, हाँ जी मच्चे, हाँ जी मच्चे, जी मैम इसको बहुत specific चीज़ों पर रखाता है, यह inheritance के अंदर में आपको assets मिलते था, उसी के उपर था, तो यह not all on assets था, अगर कुछ भी हो रहा है, तो इट वास डबल टेक्सेशन अनली, एक यादमी 100 रुपे को बस अपने अपने तरीके से काट रहा है, अलग अलग नाम देके काट रहा है, हाँ जी बचे, नहीं सल, आज इंकम टैक्स लग रहा है, नहीं आता सल, नहीं आता, इंकम टैक्स में लक्जरी टैक्स नहीं आता, जी जर, एक मिनिट, भूशन कुमार का क्या हुआ, हाँ, भूशन कुमार ने कार्तिक आर्यन को गिफ्ट दी, इसका क्या होता है, कुछ नहीं, और इस वर बहुत बढ़ी कार दी न, कुछ नहीं, सचिन दिंदुलकर साब को फरारी भी मिली, इ जब आप मेरे साथ एक चैप्टर में जाएंगे, इंकम फ्रॉम अधर सोर्सेज में, तब आप वहाँ पे देखेंगे, कि कार को, क्यापिटल असेट का डेफिनिशन में काउंट ही नहीं किया जाता, तो रिसीवर के हाथ में टैक्सेबल है ही नहीं, यह उसका लॉजिक है, सेक्शन 56 to 10, इंकम फ्रॉम अधर सोर्सेज चाप्टर नमबर 4, एक और चीज, चलिए मान लीजे, मान लीजे, यह मेरे भाई की नहीं नहीं फुंसी, आई मिन फ्यांसी बनी, इसने जा करके, एक अपना किड़नी बेचा, किड़नी बेच करके, एपल आइफोन 14, अपने फ अगें, नॉट कवर्ड ने डेफिनिशन अफ कैपिटल असेट, अगें, चाप्टर आएगा, सारी चीज उसके अंदर में आएगी, बट यह सब नहीं आता, हाँ, लेकिन यही भाई ने उठा करके, एक डाइमंड का रिंग दे दिया, इस विल बी सब्जेक्ट टैक्स, इस चांदी पर टैक्स नहीं लगता है, गलत है, सोना मेंगा यह तो और गलत है, और भी चीज सुनू, सर कभी सोचा, कभी सोचा कि आपके घरवालों और इसके बाद इससे लाल कपड़ों में डाल कहीं क्यू रखा जाता है, कभी सोच के देखिये आपके घर पेंटिंग्स है, तो आपके घर पर क्या लाल, इतने आर्ट लवर हैं लोग, इसके पीछे बहुत सारे लॉजिक से, और यह लॉजिक हम लोग एक चाप्टर में देखेंगे, आपको समझ में आएगा कि आपके घर वाले आपको कितना, हाहा, बेवकूँ वनारे, कभी आपने सोचा, आपके घर पर एक में एक बरतन चानली का जरूरूर होगा, चानली कहीं क्यूँ? सिर्फ पेशन्स रखो मिलको पहले तुम्हार को ना टैक्स सिकाने दू फिर तुमको सम्झाओंगा इसके साथ रुमेंस कैसे करते हैं कैसे कैसे जो एम्प्लाइर से तुम्हार को यू नॉर्मल अलावंस मिल रहा है सिर्फ इसका नाम बदल दो यह पुल्ली एक्जम्ट हो ज लिए गार शे डारेक्ट आकसस के इतने प्रकार हुआ करते थे जैसे एक हुआ करता था एक्साइज आप कोई भी चीज मैनुफक्टर करते हें तो इस पे लगता था एक्साइज डूटी manufacturing पर लगता था exercise duty उसके बाद होता था custom इसके बाद होता था custom इंपोर्ट-export पर आपको क्या लगता है custom लगता है इसके बाद होता है वाट एक होता था service tax बरवर है एक होता था service tax वन नेशन वन टाक्स पॉलिसी लाने के चक्कर में दो हजार सत्रा में एक, दो, तीन को कट कर दिया और ले देखके जी एस्टी एन कस्टम को रखा बाकि सारी चीजों को कट कर दिया और 2017 के अंदर में उन्होंने जी एस्टी एन कस्टम लेकर के आ गए मतलब आज आप कुछ भी गुड्स बनाते हैं या सर्वेसेस देते हैं तो इस पर जी एस्टी आएगा और कस्टम कस्टम ड्यूटी आएगा इंपोर्ट एन एक्सपोर्ट पे क्ये जरूक करेंगे और पे करेंगे एक्सामबल हम लोगों ने ञेखा था लिखने की जरूबत नहीं है तुमको प्kil अगर भी हरेगा, किसी और में ईच्टम आएगा और पै करेंगे करो भी जैसे एक दस लाग रुपए का विजए ने बिल चार्च किया इस पैटरा परसंट का जी एस टी चार्च किया टोटल बिल्वा एलाग 80,000 यह वन लाग 80,000 जोसने दूसरों से कलेक्ट किया राट सर्विसस के ऊपर टैक्स और यह वो लेगा और गॉर्मेंट को देगा डारेक्ट ववा यह इंडारेक् of इंडारेक्ट झू जो अपने दूसरे से कलेक्या गौन्ठ को देदिया अब खुद की इनकम पर टैक्स कमाया है इसके उपर लगता है सर्चार्ज, यहां से निकलेते हैं भाई साब हम, everybody, yes or no, अब यहां से हम आगे बढ़ते हैं, सर्चार्ज की और, किसकी और, सर्चार्ज की और, any idea, सर्चार्ज क्या होता है, rough idea में को सही जवाब नहीं चाहिए, tax on tax, तो यह तो double tax हो जाएगा ना, यह तो double tax हो जाएगा, क्या यह सही है double tax हो ना, specific amount के उपर गया, तो tax लगता है, बिल्कुल सही, इसे हम सर्चार्ज केते हैं, एक समवाद सुनिएगा, समवाद सही समझ में आ है, तो दो मिनिट में click कर जाएगा, concept क्या है, पढ़ाने का तरीका बस different है, ध्यान से सुनिएगा, तो बात है उन मिनों की, बात है उन मिनों की जब यह मैम, आपका नाम के है बच्चे, श्रिया, ओके, तो श्रिया, श्रिया was a Chartered Accountant, खड़ी थी, अमीर थी, तो थी आपको तो पता ही, ठीक है, अब बंद भी गई थी, तो attitude आपको तो पता ही, तो श्रिया थी, इतने में, income tax department वाला आया, एओ, कौन आया, एओ, हैंड कि श्रीया मेरी बात सुनिए आप बहुत सक्सेस्फुल चार्ट अकाउंटेंट है तो आपको टैक्स देना होगा आप नॉर्मल टैक्स जो दे रही है उससे थोड़ा सा उपर देना होगा आपको सरचार्ज भी देना होगा क्योंकि आपने इस साल 50 लाक से ज्यादा के इंकम क मैंने अटेंट इन कर किए हैं मैंने इतने लोगों को ना भुला है ताकि मैं पढ़ा ही कर सकूँ और आज आप मैंको बोल रहें ज़्법 कर आभा से जादा defence मिल सो मुझसेल नहीं मजे क्ह semua मिलना है मैडम आप बात समझ है आपने 50 लाग के उपर अपको को सचाज देना चाहिए आप समझ नहीं दे है मेरी बात को जो जाधा कमारे उनसे लोना मुझ से आ कि क्या है आपको नहीं लगता ऐसा रैशनल नॉर्मल टैक्सपेर आपके मन में भी या आता है भाई जो आदमी ज्याधा कमारे आप उससे लोना मेरे से क्यों ले रहे हो हां बस इसी कंसप्ट को ध्यान में रखते हुए सर्चाज नाम की चीज लगाई गई आपको अगर हमारे मोदी जी का एक स्टेट्मेंट याद होगा हाई और बहनों मैं अमीरों से लूँगा गरीबों को दूँगा सर्चाज तब तक लोगों को इस स्टेट्मेंट समझ नहीं आया था क्या है अगर आप भारत में 50 रुपीस से ज़्यादा कमाते है यह ली तो आपको लगता है सर्चाज आपको क्या लगता है सर्चार्ज, it is a tax on tax, यह एक additional tax है जो आपको पे करना पड़ता है, अमीरों से ज्यादा लिया जाता है, क्योंकि income tax progressive basis पे वर्क करता है, किस बेसिस पे वर्क करता है, तुमने ज्यादा कमाया है, तुम ज्यादा दोगे, विशय खतम, तुमने ज्यादा कमाया है तुम, साल बर में आपने 50 लाख रुपे से उपर कमा लिया, तो normal tax जो आपको देना है, वो तो आप दोगे ही दोगे, सर्चार्ज भी दाएगा, चिपक के बिलकुल, so what is सर्चार्ज, सर्चार्ज is an additional levy, सर्चार्ज is an additional levy, it is tax on tax, tax, it is tax on tax, if the income exceed prescribed limit, it is the tax on tax, if the income exceed prescribed limit, अगर income एक प्रिस्क्राइब लिमिट के उपर जाती है, लिमिट क्या है, कितनी है, यह अभी का topic नहीं है हमारा, अभी हम से वर्ड समझ रहे हैं, अगर इंकम प्रिस्क्राइब लिमिट के उपर चले जाती है, तो, it is collected, it is collected as a percentage of tax, पर्संटेज ओफ टैक्स बर्वरे अच्छा सर मुझे एक और सवाल आ रहा है सर यह जो सर्चाज कलेक्ट किया जाता है यह जाता है यह जो टैक्स कलेक्ट किया जाता है यह कहां जाता है क्या आपको पता है जो आप टैक्स कलेक्ट करते हो इट फॉर्म्स पार्ट ओफ, सी एफ आए, कंसॉलिडेटेटेड फंड ओफ, इंडिया, डायरेक्ट अक्सेस से जितना भी पैसा कलेक्ट हुआ, यह सब कहां पहुचता है, कंसॉलिडेटेड फंड ओफ इंडिया में, एक फंड, गोर्रमेंट मिंटेन करती है, सारा पैसा से आए, कंसॉलिडेटेड फंड ओफ इंडिया, इस सारा पैसा एक जगर रखा जाता है, जिसको कहा जाता है, सी एफ आए, कंसॉलिडेटेड फंड ओफ इंडिया, सरचार्ज भी, कंसॉलिडेटेड फंड ओफ इंडिया में जाता है, सरचार्ज भी, कंसॉलिडेटेड फं एक जगर क्लेक्ट हो रहा है, yes, so, अब वापस से सुनिए, tax, सर्चार्च, क्या सर्चार्च, हर आदमी को पे करना पड़ेगा, सर्चार्च सिर्फ किसको पे करना पड़ेगा, जिसकी इंकम एक prescribed limit से उपर, क्या आप तक हमने ये discuss किया, prescribed limit क्या है, हमने अब तक के डिस्कस नहीं किया करेंगे अभी हम से वर्ड समझ रहे हैं आपको तो पता है हम कोले कोले बच्चे हैं हम से वर्ड समझ रहे हैं बाकी कुछ नहीं कर रहे हैं सरचाज एक percentage कोले किया जाता है टैक्स का अगर इनकम एक प्रिस्क्राइब लेमिट से उपर चल है तो चाहे वो टैक्स हो चाहे वो सर्चाजो दोनों भी क्या करते हैं विटा Consolidated Fund of India का पार्ट बनते हैं चलिए अब मैं आपको एक जबर्दस चीज़ बताता हूं राइट आप दिमाग देखेगा साब कितना जबर्दस दिमाग है जो टैक्स हम कलेक्ट करते हैं यह कलेक्स सेंटर पर होता है हाँ या ना जो टैक्स हम कलेक्ट कर रहे हैं यह कहां कलेक्ट हो रहा है सेंटर पर क्या यह स्टेट्स को भी बटता होगा क्योंकि खर्चे तो स्टेट्स के भी है क्या यह स्टेट्स को बटत करता है जो प्रेसिडेंट को क्या करता है रिकमेंड करता है कि भारत सरकार ने इतना टैक्स कलेक्ट किया है इतने स्टेट को इतना पैसा मिलना चाहिए और अकॉर्डिंगली प्रेसिडेंट सर क्या करते हैं उस्टेट को उतना फंडिंग प्रोवाइड करते हैं तो जितना भ आपके पास नोट्स नहीं भी है तो सिर्फ अभी रीड कीजिए बागी कुछ ज़रुवत नहीं है उसकी और टैक्सेज और दूटीज एक्सेप्स स्पेसिफाइड शल्बी लेविट बाइ सेंट्रल गवर्मेंट एंड डिस्टिबूटेट बिट्मीन युनियोन एंड स्टे और थ्रू रिकमेंडेशन आफ फानाइन्स कमिशन याने टैक्स का जितना भी पैसा कलेक्ट हुआ सेंट्रल पे उसको क्या किया जाएगा जितने स्टेट्स अन युनियन टरेट्री से उसमें डिवाइड कर दिया जाएगा आई यू गटिंग मैं पॉइंट याने अगर मै टैक्सस की बात करूँ तो टैक्सस क्या हुँगे बिटा डिवाइडेड इंटू स्टेट्स अलग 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 स्टेट्स में कौन कहता है आर्टिकल नमबर टूसे वीनटी अब देखिए वापस से 2015 का मोधी जी का स्पीच सुनाता हूं वापस से 2015 का मोधी जी का स्पीच सुनाता हूं स्टेटमेंट किसी को समझ नहीं आया कि exactly वो बोल क्या रहे हैं उन्हेंने सरचाज तो लेके आ गया लेकिन दिमाग देखिए साब दिमाग देखिए भारत सरकार ने क्या क्या आपको पता है 2015 के बाद they have not increased the tax rate they have increased the surcharge ask me why कुछ न क्यूँ टैक्स जो आते हैं यह स्टेट में डिवाइड किये जाते हैं इसर चार्ज जो आता है यह सिफ यूनियन रखता है अब जो आज आज आपको इतनी स्कीम दिख रही है न कि आपको कोविड के अंदर में बुस्टर डोस लगे फ्री में और फ्री में कैसे लगे फ्री में कैसे लगे एक मिनिट अगर आप देखोगे तो उस पे सिफ मोधी जी का फोटो था सर्टिफिकेट पे आप अगर देखोगे तो इन्होंने इतनी सारी स्कीम निकाली स्वच्छ भारत स्कीम मिड़े मिल स्कीम और अलग-अलग तरीके की स्कीम निकाली इन स्कीम के अगर रहे सारी स्की मोदी जी ने निकाली है सही है उन्होंने निकाली लेकिन उन्होंने दिमाग लगाया उन्होंने क्या किया टैक्सेज नहीं बढ़ा है क्योंकि टैक्सेज अगर बढ़ा देते तो उन स्टेट्स को भी पैसा चल जाता जिसमें शायद उनकी सरकार ही नहीं अफ़ी जी ने और अफ़ी अफ़ी स्कीम से लॉंच करी अपने को क्या दिख रहा है टिए जी ने क्याम किया काम जरूर किया धिमाघ बी लगाया जुशowing इसके पहले किसी प्रशाइब प्राइम मिनिस्टर ने लगा उन्हें टैक्स के साथ निकला उन्होंने बोला अमीरों से लेना है न यह लूँगा और मैं रखूंगा मेरे हाथ में इसको यूज कैसे करना हूँ मैं डिसाइड करूंगा अटल पेंशन यूज न लॉंच कर दी स्कीम सहाव आप मैं देख रहे हैं बात समझो इतना सारा कोविड बूस्टर के लिए 130 करोड लोगों को दना दन डोज लगा है मैं लाखर के दूँगा टेंशन मतलो लगे भाई पर पैसा कहा पड़ा रहा सेंटर पे स्टेट के हाथ में गए नहीं क्योंकि टैक्स होता तो आल्टिकल 270 के सब से आगे करूँगा 50 लाग के उपर गया सर्चाज 10 परसेंट एक करोड के उपर गया सर्चाज 15 परसेंट दो करोड के उपर गया सर्चाज 25 परसेंट पांच करोड के उपर कमाया सर्चाज 37 परसेंट एक मिनिट आप समझ नहीं रहें अभी तक यह over and about tax rate है मतलब अगर विजय की income खुदा ना करें कभी 5 करोड के उपर चले गई अगर विजय की income 5 करोड है तो आपको सिप income दिख रही है पर जो आपको नहीं दिख रहा है वो यह है कि विजय का 30% tax है 30% पे 37% सर्चार्ज है प्लस 4% का सेस है सुबह साथ बज़े कैसे सूचता है यार अगर मैं इन सब का टोटल करूं तो 42.744% होता है मतलब अगर विजय पांच करोड के उपर एक रुपए भी कमाएगा 100 रुपए भी कमाएगा 43 रुपीज tentatively सरकार को tax देना है ना यह पक्राइट रहने के लिए लॉटिवेट टीन के लिए लॉटिवेट रहने विजह, I think it's not working anymore. You don't have time even either. Risk पुए मेरा साधी है जीवन मे. मैं विजह, क्या हैर? You don't have time. Honest taxpayer, 43% taxpayer. Even I think it's not working anymore here. वो, का में? 100 रुपे कमान हु, 43 रुपे में लेगे जारे. सोचो नहीं, कौन मुटी है, टिद्र ही गा? आपको क्या बोला गया? तुम 100 रुपे कमारे हो, पर 43 रुपे हम लेगे. किस बात के? Services. कौन सी? We don't know. वाद हम लेगे. Government is an indirect partner to whatever you do without any partnership deed. Government is an indirect partner. अब मैं जो बता हूँ नहीं, मैंने 100 रुपे कमाए. अब बच्चे को क्या दिख रहा? विजय सोने पांच करोड रुपे कमाए. आपर पांच करोड के पीछे तो ये तो सोच मेरे को 42.744 परसंट का टैक्स है और ये डारेक्ट है. इंडारेक्ट है, विशे अलगे है. ये तो सिफ डारेक्ट टैक्स है. पर सरकार में बहुत जबर्दस दिमाग लगा है. सर्चाज किसके हाथ में रखा? सेंटर. देखो. और ये चीज़ उनको, चीज़, ही इस अवेल नोन परसंट, उनको अच्वान को कॉन्स्टिटूशन का बहुत समझ है. आर्टिकल नंबर 270 पढ़िये मेर साथ. इंडिन कॉन्स्टिटूशन का आर्टिकल 271 पढ़िये. पार्लेमेंट में एट एनी टाइम, इंक्रीज एनी डुटी, और टैक्स इस रिफर्ट टू इन दोज आर्टिकल, बाए सर्चाज. टैक्स इस को सर्चाज किसे इंक्रीज किया जा सकता है. जब चाहे तब. क्या बूला उन्होंने? जब चाहे तब. May at any time. For the purpose of. For the purpose of. For the purpose of. जाओ जाके अपने दोस्त को बोलना. वो दोस्त को पूच्छना. तो टैक्स पता है? तो सचाज पता है वो लेगा हां मता सब कोई पता होता है सचाज लेता कौने बता है सेंटर रखता है या स्टेट रखता है ऐसा कुछ नहीं होता है जंडू युनियन रखता है कुछ भी गलत गलत पड़ा रहा मास्तर मुबाइल खुल आर्टिकल 271 इंडियन कॉंट्टुशन डाल क्या लिका है युनियान और उसकी आखें भराएंगी है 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 फुल रिस्पेक्ट जाना जो भी फाउंडेशन के छोटी-छोटी निब्बा निब्बा नुकर आई नुक्ट आणे आउड वो बुलेगा थीसलेंटर में है अंदर की सचर्च अपनी को बता है उसको नाइको बता निगा रहां और यह है फॉरत पर्पाज उनियन और भी फॉर्सटीश उस शंटल फेने उनियन अंड्यर्ट आपल्ट अफ शंता जियन एंडक जि इंडिया समय आई बात तो क्या दिमाग लगाया आपको यह समझ में आया गया तो आज जितनी स्कीम निकल रही है ने विटा इसका पैसा टेक्निकली टैक्स पेरी पे कर रहा है लेकिन कोई स्टेट इसको क्लेम नहीं कर पारा कि हमने किया है उनके हाथ में पावर ही नहीं छो केप्ट बाई यूनियन कलेक्ट सब एक जगह पे होगा आल्टिकल 271 हाँ बच्चे आपका सवाल हो गया मेरे भाई ने बहुत जबरदस सवाल पूछा है यूनियन या सेंट्रल गवर्मेंट आइगस कलम ने इसका रिपलाई किया भी था जो चीज यूनियन लिस्ट में होती है वह सेंट्रल गवर्मेंट का होता है जो जनको मराथी नहीं आती ऑनलाइन क्राउड वह सुनिए आया सचाच पहले से एक्षेस्ट करता था पहले लेकिन सचाच सिर्फ एक था इफ दॉइनकम एक्षीड वन करोड रुपीस देन रोग देन देर वासर्चाच और सचाच वास अनली 1% परसेंट वह जी क्षेंट इन तर्म सफ नंबर्स नोडि जी ने आने के बाद इसको चार कर दिया 50 लाग से उपर कमाया एक करोड से उपर कमाया दो करोड से उपर कमाया पांच करोड से उपर कमाया तो इनको अलग-अलग कर दिया ज्यादा कमाओगे ज्यादा पेक करके जाना पड़ेगा खतम विशे मजा आया नहीं आया चलो वापस से क्या टैक्स में सिर्फ टैक से होता है additional lei मतलब आदमी तो जीवन टाइक्स पे करकर कहीं मर जाय है addional lie यह वोगा चीज़ज जो लगाती है इसके लिए कोई separate article नहीं दिया वा है इसके लिए कोई separate article नहीं दिया वा है infact government का एक right है कि वो किसी भी purpose के लिए इसे collect किया जा सकता है लेकिन एक बात ध्यान चा सुनिया आप tax जो collect कर रहे हो सरकार इसे किसी भी परपस के लिए यूज कर सकती सरकार कुछ specific परपस को पूरा करने के लिए क्या लेकि आती है बड़ा सेस सरकार को कुछ specific परपस जब पूरा करना होता है तो यह क्या लेकि आती है सरकार सेस लेकि आती है सर आज इसका नाम है HEC तोड़े वी कॉल इस हेल्ट एंड एडुकेशन सेस आज हम इस सेस को नाम देते है है हेल्ट एंड एडुकेशन सेस HEC यह शॉट फॉर्म आप एग्जाम में लिख सकते हो है हेल्ट एडुकेशन सेस हेल्ट एडुकेशन सेस कैसे वक करता है ध्यान से सुनिएगा इडिस इस इसका पर्सेंटेज आफ टाइक्स जो भी आप ने ‫टास निकाला है इसका पर्सेंट आप से कलेक्ट कीया जाता है करंट परसंटेज्टी श् 33 recommend पॉर परसेंट फोर परसेंट का हेल्थ उन एजुकेशन सρεस मिस कि सुनिए भारत सरकार ने इसका क्या यूज किया इतने सालों से जो सेस का पैसा कलेक्ट हो रहा था कोविड में आपको तीन शॉट्स लगे दो नॉर्मल शॉट्स और एक बूस्टर शॉट्स इस बहुत सारे लोगों का इसका एक भी रूपय देना नहीं पड़ा पर क्या भ जा रहा है यस दूसरा एडुकेशन सेस आप लोगों ने रीसन टाइमस में देखा होगा बैट एवरी स्कूल हाज अ मैंडेट कि उनको कुछ लोग जो भले फीड अफॉर्ड नहीं कर पाएंगे पर उनको एडमिशन लेना पड़ेगा इन एवरी सेक्शन यस उसके बाद म मिड़ मेल scheme नां सुना है मिड़ मेल scheme इसके लिए पैसा कहां से आ रहा है यहां पर गवर्वर्मेंट education says सर्वसिक्षा अभियान नाम का एक अभियान सुना है उसका पैसा भी यहां से आ रहा है तो सरकार को जब दो चीजों पे अब अगर आप देखोगे 2019 में जब वापस से गवर्मेंट बनाई तो इनकी दो प्राइरिटीज थी health and education और इसके लिए स्पेसिफिक उन्होंने अलग से पैसा कलेक्ट करना चालू किया health and education says so it is collected as a percentage of tax tax का एक percentage says के नाम भी लिया जाता है it is collected as a percentage of tax online में money पूछ रहा है सरी collect किस से किया जाता है tax payer से ही so practically tax लगता है it is a combination of tax plus HEC income अगर 50 lakh से उपर जा रहा होगा tax plus surcharge plus HEC I hope you are understanding this yes अगर आपका normal income भी है मतलब if you are not exceeding 50 lakh rupees it will be a simple combination of tax plus HEC अगर आपका income 50 lakh से जादा है tax plus surcharge plus HEC ऐसा तीन का combination मनेगा I hope you are understanding this calculation part में अभी हम जाही नहीं रहे मैं आज आपको से words सिखा रहा हू calculation part में हम जाही नहीं रहे क्योंकि अब जब तक आप पूरे basic words नहीं संदोगे कि यह होता क्या है होता क्यों है तब तक कि इसका computation कैसे होता है और इसका example क्या है इस पर अभी जाके कोई मतलब नहीं आगे एक और वड़ बाकी है tax उसके अंदर में देखेंगे जी बच्चे एक सवाल है आपका अगे सर इनको powers दिए गए हैं को specific purpose को पूरा करने के लिए additional लेवी लगाने का तो जब आप government के powers देखते हो तो उसके अंदर में इनको powers है जैसे emergency लाने का एक पावर है ठीक उसी तरीके से को specific purpose पूरा करने के लिए कुछ additional collections करने के भी पावर दिये गए है हाला कि इसको specific article mention नहीं किया गया है तो तो एक मिनिट हम कहा है सर लगता है बड़ी दूर आ गए सर हाँ आए न बहुत दूर आ है article 265 पे हम क्या हाँ जाओ article 265 हम article 265 पे है article 265 नो taxes जब हम tax की बात कर रहे हैं हम क्या सिफ tax की बात कर रहे है या tax plus surcharge plus HEC तीनों की बात कर रहे हैं सरचाज and HEC are also part of tax तो ना यह impose किया जा सकता है ना यह collect किया जा सकता है जब तक कोई law ना हो और कोई authority से pass ना कर दे so no taxes can be levied or collected except by authority of law अब यह एक वर्ड को पूरा तोड़ दाला हमने राइट कल जब हमारे भाई के घर पर हम रेड मारने गए थे भाई ने एक सवाल पूचा था क्या तुम्हें हक है मेरे आके tax collect करने का जवाब है येस ये पावर कहां से आया है हमें पूरा घुमाई है article 265 क्याता है जब तक कोई law नहीं होगा कोई authority से पास नहीं करेगा तब तक के tax नहीं ले पाएंगे authority मतलब कौन article 245 parliament article 123 president येस जितना भी tax collect होगा इसे center of state में डिवाइड किया जाएगा article no 270 जितना भी सर्चाज collect किया जाएगा इसे union के पास रखा जाएगा article no 271 आया धान में की दूकान में आया क्या हां sir taxes कित्ते प्रकार क्यों होते है जल्दी से बताए टैक्स कित्ते प्रकार क्यों होते है कौन कौन से डारेक्ट एक्सें पक्की बात मालिक देखे जड़ा आपके नोट्स के पेज नमबर थ्री पे वाट इस टैक्स वाट इस ड्यूटी टैक्स सर्चार्जन सेस जो चीज आप यहां पढ़ रहे हो आपके नोट्स में भी पूरी लिख रखिया है सेल्फ एक्स्प्रेनेटरी पॉइंट है पूरा राइट अभी आपके पास नोट्स नहीं इसलिए यहां से में रीड आउट नहीं करवा रहा हूं पट तीन चार दिन बात जब आपके पास नोट्स आ जाएंगे हम वापस से इसे पूरा रीड करेंगे इंपॉर्टन पॉइंट को आहिलाइट करेंगे हाल फिलाल में सिब लिखने का काम है हूँप यह अंडेस्टानिंग दिस ये इस मजह आ रहा है नहीं आ रहा है यह बताओ डायरेक्ट एंड इंडायरेक्ट तीनों पॉइंट डिसकस कर लिए है सरम है कहां ओरीजनली हम दे वर्ड कम्प्लीट कर चुके हैं आउट आ फोर वर्ड इंकम टैक्स एक्ट नाइंटीन सिक्स्टीवन इसमें सर्ट टैक्स वर्ड को तोड़तार कर दी एक्ट वर्ड को त बात बताईये दो साल पुरानी में शटनी बनता दो साल पुरानी में गाडी नहीं चलाता दो साल पुरानी में 1961 का लॉव 2022-23 में पढ़ रहा हूं वाद इस सेंस चेंज क्यों नहीं करते हैं तो हूल सेम में टालिथी I like your question but your question hurts me Sir 1961 का लॉव मैं 2022 में पढ़ रहा हूं यह सवाल आपने Contract Act के टाइम पर पूछना चाहिए था 1872 का लॉव पढ़ रहे हो यह सवाल आपने Partnership Act के टाइम पर पूछना चाहिए था यह सवाल आपने सोगा के टाइम पर पूछना चाहिए था पर आपने नहीं पूछा है क्यों नहीं पूछा भाई कि देखो सर है अपने धेरे वे बैक बेंचर है इतना करना है करना है विशेय ओवर ज्यादा पंचायती में हम पढ़ते नहीं है पूछो भाई 1961 का लो 2022 में पढ़ाया जा रहा है और आप केते हो अमेंड्मेंट है आप केते हो अमेंड्मेंट है ओ एक और नया वर्ड सामने आया अमेंड्मेंट कहां से आते हैं सर अमेंड्मेंट आते हैं बजट से अमेंड्मेंड्मेंट कहां से आते हैं बजट से अब आप यह पूछेंगे के सर तुम्हारे सवाल भी मही तुमको बताओ तुमको क्या पूछना है कि कब कुन खौलेगा रहे तेरा पूछो भे बजट क्या है हां कौन लाता है हां बजट कौन लाता है बच्चा फनान्स मनिस्टा निर्मला दीदी बजट लेकर आती है याद रखे हर साल आता है अमेंडमेंट आता है बजट से अमेंडमेंट कहां से आता है बजट से हर साल बजट लेकर के आते है और बजट के थूँ आता है अमेंडमेंट बरे बरे अब कुछ सवालों के जवाब है जो ह जाहिर सी बात है, every organization, including Indian government, जितना पैसा आ रहा है, उसको planned allocation करेंगे न, defense में कितना डालना है, agriculture में कितना डालना है, education में कितना डालना है, you know, other sectors के अंदर में कितना पैसा डालना है, तो यह planned allocation of resources के लिए budget बनाए जाते हैं, चलिए, budget कौन से act के हिसाब से बनता है, चाटबरी देलमिल्क सिल्क क्वेशन, yes, कौन सा, किस नमाना, finance act, absolutely correct answer, कई लोगो को misconception है, that budget is created as per finance act, tech Mahindra question, Mahindra and Mahindra interview question, आपको पता है न, आपको complete करने के बाद भी return test देना पड़ता है, हाँ, आपको complete करने के बाद भी return test देना पड़ता है, और उस examination का question है, budget कौन से act के हिसाब से बनता है, यह गलत है कि budget, finance act के हिसाब से बनता है, budget बनता है, fiscal responsibility and budget management act, यह से आपको पता है, आपको इस syllabus में था, economics में, foundation में, मैं, मैं कहा था जब यह पड़ा रहे थे, तुम थे, तुम्हें पता नहीं है, अथि तुम्हें से पता नहीं है, budget is prepared as per fiscal responsibility and budget management act, वहाँ से आता है, और इस जब budget आता है ना बटा, बज़ट कितने तारिक को आता है, और हर साल बजट आता है first February हर साल बजट किते तारी को आता है first February पहले हίσा होता था रेल्वे बजट और finance बजट अलग अलग आते थे लेकिन य् something मुदी सरकार ने यह भी प्रथा चेंज कर दी अब railway budget और finance budget दोनों एक ही दिन पर आते हैं 1st फरवरी every year राइट तो चलिए और डीप में चलते हैं सबसे पहला word समझने की कोशिश करते हैं budget budget बटे बटे मेरी बात सुनना यह बात मुझे बहुत प्रसंद आई सुनो plan बजट दो प्रकार के होते हैं кіरे फानल दूसरा होता है इंटरिम बजट यह बात मिह बहुत पासदाई थ्यान से शनीएगा intron budget और final budget दो प्रकार के बजटट होते हैं interim budget आता है in the year of elections इन दे इर आफ इलेक्शन्स जिस साल देश में इलक्शन्स होते रहेंगे स्टेट इलक्शन्स प्राइम मिनिस्टरियल इलक्शन्स जिस साल देश में इलक्शन्स होते रहेंगे इस साल दो बजट आते हैं ज्यान से सुनिएगा इस पॉइंट को किसी ने भी मिस नहीं करना ज इस साल देश में elections होते रहते हैं, टेक्निकली वहाँ पर दो budget होते हैं, एक budget होता है interim budget और दूसरा budget होता है final budget, ज्यान से सुनिएगा, अब आएगा 2024 का election, don't you think so, 2024 में elections आने वाले हैं, आप 2024 में देखोगे, दो budget आएंगे, एक 1st Feb 2024, 2024 ये लोग interim budget को launch करेंगे, 1st February 2024 ये लोग क्या करेंगे, interim budget को launch करेंगे, elections होंगे, कब June, July, August में इसका result आएगा tentatively, या तो July and या तो August में इसका result आता है, तो लगभग मान के चलिए, जुलाए 2024 नई सरकार बन जाएगी, हो सकता है, यही वाली सरकार continue हो जाए, हो सकता है, most handsome bachelor in India, after Salman Khan की सरकार बन जाए, right, सरकार किसी की भी हो, हमें कोई लिन दिन नहीं, हो सकता है, existing finance minister continue हो जाए, यह आगे का budget बनाएंगे, मार्च तक का, या ने, एक budget जो चलेगा interim budget, यह फरवरी से कब तक चलना वाला है, जुलाए, जुन जुलाए, जब तक कि भी नए appointment नहीं आता, जैसी नए appointment आजाए, जुलाए आगस्ट में वाट्सोएवर, यहां से ले जुलाए, उसी साल एक और budget आते है, कौन सा, final budget, यह सिर्फ उसी साल होता है, जिस साल election हो, यह सिर्फ उसी साल होता है, जिस साल क्या हो बिटा, election हो, लिखलो जल दी, अगर election है, तो इस तरह का काम होगा, सो इंट्रिम बजट कब आएगा बिटा इन द इयर ओफ इलेक्शन टेखनीकली इन द इयर ओफ इलेक्शन दो बजट आते हैं एक आता है इंट्रिम दूसरा आता है फाइनल तो भी नया बजट लाने ही पड़ता है बिलकुल है है सरकार उनकी है पर टेक्निकली वह इन द इयर ओफ इलेक्शन नहीं करते हैं इलेक्शन से एक साल पहले करते हैं कि मेरा भाई पूछ रहा है कि सर फिर तो जाने वाली सरकार जान मुझ करके ऐसे बजट बनाएगी जो यू लोगों को लुभाए वोटर्स को लुभाए जो फार एक्जांबल बताता हूं दो हजार अटरा दो हजार उननीस में इलेक्शन से इन टू ताईजन नांटीन इलेक्शन जो इह होता है न जनरली इन बजट्स को किया जाता है ड्रीम बजट्स जनरली इन बजट्स को क्या कहा जाता है ड्रीम बजट्स क्यूंकि एवरी पॉलिटिकल पार्टी ट्राए कि वो इतना बेनिफिट प्रोवाइड कर दे कि अगले साल वापस से उनकी सरकार चुन क्या है तो यह आपका ही निये सालों से चलता आ रहे है रहे है कि उनकी सरकार च करके रता बड़ गिंग वार उल्टा भी होता है अच्छा खासा इन्वेट में रहाता मतलब या तो उस दिन जो एक कार मैं बाहर लेके निकलता या तो एक गुसा के निकलता इतनी पॉजीशन स्वाने लगा के रखी थी और मैं वेट कर रहा था क्यूंकि टूंकि 2019 में इनके लिए भी वह एक्सपेक्टेड़ी बात थी उन्हेंने बोला हमारे को आएक के कम्पीट करेगा कौन है ओके टाटा बाइबाइब करने से रहा है पोजीशन लगा रखी थी बस आये बजट और शाम में मैं कार बुक करूं ऐसा पोजीशन लगा के रखा था फ्यूचर्ज में पर इनको अल्रेड वानन था जीतने यह वाले बले काई को दिमाग लगाने का कोई ड्रिम बजट नहीं इतना बयानक बजट लेकर के आए दो हजार अट्रा में कि पूरी कार ही गुज गई है बहुत लंबा नुकसान हुआ बट ठीक है क्योंकि कई बार क्या होता है जरूरी नहीं हर बार हो इव दो गौर्वर्मेंट इस कॉन्फिटेंट एनफ कि हम ही आने वाले है जरूरी नहीं कि वह इस तरह के काम करें वह बोले आ अपन भाई सक् में आपन जलते नहीं है तो ऐसा हो सकता है अच्छा है अगर देश में इलेक्शन नहीं हैं तो एवरी येर एवरी इअरे क fb अबरी फ्रश प्रिप्र कॉप क्या मिल जाएगा बजक मिल जाएगा रिख प्रिपेर्ट as per fiscal responsibility and budget management act, budget is prepared as per fiscal responsibility and budget management act. budget is prepared as per fiscal responsibility and budget management act. अब जब देखोगे, बजट के अंदर में कई चीज़े आती है, जैसे अगर आप कभी बजट देखने का मौका मिला होगा, तो वहाँ पर सिर्फ टैक्स की बाते नहीं होतीach, उन्डेसक की जाएंटू, ब्जट कोई और वर्चाल करन्सी इसका बहुत बुल्वाला था, and government is very very stubborn कि हमार को digital currency never launching नहीं करनी हाला कि उन्होंने taxation दे दिया इससे related मतलब में को समझ ही नहीं आता भारत सरकार का पिछले तीन सालों से बोल रहे हैं कि भी यह bitcoin, ethereum और जितने भी virtual currencies है हमें इसे recognize ही नहीं करना एक तरफ बुला हमें इसे recognize नहीं करना और दूसरे तरफ इससे related taxation loss दे दिये इस साल समझ ही नहीं आ रहा चल क्या रहा I like you but as a friend क्या मतलब है जीवन में इसका I like you as a friend मतलब है इन बातों का आप को क्लियर कर बोल रहे हैं तीन साल चाहिए हमको चाहिए ही नहीं यह invalid है अगर यह invalid है तो इसको taxation loss क्यों यह कि अगर यह invalid है तो इसको taxation loss क्यों है लाखर के रख दिया मेभी sooner और लेटर लेके आएंगे आज तो नहीं है सुना और लेटर लेके आएंगे भाई थोड़ा साइड जिस्ट करना क्या मिला उपर करना बच्छों के हिट जाने अच्छा बजट का जो टैक्सेशन पॉर्शन होता है यह फाइनस एक्ट में आड होता है तो अब पॉर्शन इस एड़ेड इन फाइनस एक्ट बजट से जो रिलेटेड पॉर्शन होता है टैक्स का पॉर्शन होता है यह फाइनस एक्ट में क्या जाता है एड किया जाता है तो इस से आते हैं अमेंडमेंट्स रिलेटेड टू डाइरेक्ट टैक्स रिलेटेड टू इन डाइरेक्ट टैक्स अब budget में जो आता है अब budget में जो आता है इस से related portion amendment आता है amendment दो प्रकार के होता है direct taxes related amendment हो सकते है indirect taxes related amendment हो सकते है क्योंकि जब budget आता है यह दुरू गैमेंडमेंड लेकर क्या आता है डारेक्ट access to related amendment भी लाता है और, indirect access to related भी amendment लेकर क्या आता है अब जарए जानच सुनिएगा इस portion को एक भी व्यक्ति ने miss करने की गल्ती मत करना राइट आंधी आए तूफा है, यह अमबर हट जाए अगले 10 minutes सिर्फ स्क्रीन की ओपर देखना क्योंकि ये concept आपका miss नहीं होना चाहिए, ठीक है Focus, ये किते है बिटा Focus, direct tax, indirect tax, ठीक है, direct tax, indirect tax Direct taxes के amendment और indirect taxes के amendment को effect कैसा मिलता है डायरेक टैक्सेस के अमेंडमेंड को इफेक्ट कैसा मिलता है? डायरेक टैक्सेस के अमेंडमेंड को इफेक्ट कैसे मिलता है? वापस से सुनिए मैं क्या कह रहा हूँ? डायरेक टैक्सेस और इन डायरेक टैक्सेस के अमेंडमेंड को इफेक्ट कैसे मिलता है? वापस से सुन कैसे मिलता है। बजट आया। बजटने डिर्क टाकसस के भी अमेंडमेंट दे इन डारेक्ट हैक्सस के p succession आघ्ड मेड करहेंगे अनलेस अडर डेटेस्ट इन्लेस अदर डेतेशी नोटिफाइड है जैसे अटरा परसेंगी इक आडिस परसें उस ही नाध बारह वजे से लागो जार अ अमिशन गतनुड उतर कितने वजे से लागों जाग़ा बारह से लगुकष जाएगा तो इंडरेक्ट एकसे के अमइंडिम उसी राध से आधी राध से लगुव हो जाएगा है तो इंडरेक्ट एकसे अमेंड्मेंट are applicable कटली गेवल applicable from midnight unless इस नोटीफड अधकड पर दे जाएंगे, ऑनलेस कोई और डेट नोटीफाई की घई हो, जब तक कोई और डेट नोटीफाई नहीं की घई हो, वाहि और बैनों, उसी राज से अपलाय कर दिये जाएंगे, तुरंट, बट यह हम GST में पढ़ेंगे है अपना कामे इधर फोकस करनेगा मैंने आपको बता जरूर दिया पर अपना कामे इधर फोकस करनेगा डारेक्ट अक्सेस के अमेंडमेंट कब से अपलाई करेंगे कब की बात कर रहा हूं है डारेक्ट अक्सेस के अमेंडमेंट कब से रुको एक सवाल था जो बाकी था कल का थोड़ा जूम आउट करना एक सवाल था जो कल का बाकी था है सवाल क्या था एक्ट कॉन से यह में आया था रूल्स कॉन से यह में आया था अब देखो तुम्हारे को कॉंटेंट प्रूव करके देता हूं तुम बोलोगे सहाब फुल रिस्पेक्ट मजा आ गया ध्यान चे सुनना एक ने भी ध्यान भटकाया तो मजाक नहीं कर रहा हूं पर ऐसा कंसेप्ट आएगा ना तुम्हार को तुमको लगेगा साला दो दिन पढ़ाया तीन शब्द मंजालाओ रहूंगो सब को दिखना चया दी जिख रहे हैं ये सवाल को बह difू हो बेटा पर हां? direct tax के amendment 1st day of next year से apply करते हैं direct tax के जो amendments होते हैं यह 1st day of next year से apply करते हैं ऐसा इसलिए है, because the whole income tax is written in assessment year format आने वाले साल में, आने वाले साल में क्यों? during the current year you will earn income, and you will pay the tax in the next year so technically tax related amendment has to be applied for next year and not this year so actually whatever you brings up now will actually be implemented in whatever you brings up now because tum saal bhar to income kama hooghe jab tak 31st march takke rata barabaya taktumari income gandhati hoti oh jab takrat barabaya taktumari income 31st ki rat barabaya taktura dhanda यह मैं नहीं कह रहा है अकाउंट कह रहा है 31st की रात 12 बज़े तक क्या अगर एक bottle भी sell हुई तो वह income में count होगी कि नहीं होगी अरे हां यहां अब 31 March तक क्या तो तुम अपना income compute करते रहते 31 March रात 12 बज़े तुम्हारा income computer तुम क्या उससाल टेक्स पर करोगे ए डिपार्टमेंट रूख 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 ही तक मैं पॉसिबल रही है नहीं कई चेक होते जो कुछ लाया वो अगले साल अपलाय होगा income of previous year is taxable in assessment year आने वाले साल में होगा So, direct tax related is applicable from first day of next financial year applicable from first day of next financial year suppose एदर सुनिया 1st Feb 2022 को क्या आया होगा budget ए हाथ रो स्क्रीन पर देख बिल्कूल पेन को हाथ नहीं लगानेगा एक फरवरी 2022 को budget आया होगा आप इन को हाथ नहीं लगानेगा सुन दंदे पे धंदे एक फरवरी 2022 को budget आया होगा से यस अब जो यह budget आया होगा इसका applicability कब से बना होगा आपका financial year चालू हुआ होगा एक चार दो हजार बाइस टू 31st March 2023 इस पूरे दौरान आप क्या कमाओगे income yes or no आपका current year तो यह चालू होगा एक अप्रिल से आपका नया current year चालू होगा आप साल भर यहाँ पे income कमाओगे साल भर यहाँ पे income कमाओगे लेकिन क्या tax इधर ही दे दोगे इस पर tax कब दोगे assessment year में इस पर tax कब दोगे assessment year में that is 23-24 के दोरान logically speaking एक फर्वरी का जो budget आया यह implement कब हुआ next year से क्योंकि एक फर्वरी को तो budget आया है budget अब जो साल चालू होगा वहाँ पे apply करोगे कभी भी budget transaction के पहले बनता है transaction के बाद नहीं तो अगर आप यह सोच रहो budget एक फर्वरी को आया तो आप एक फर्वरी से budget लगाओगे एक अप्रिल के लिए यह budget है आने वाली चीजों के लिए budget बनाये जाते हैं जैसे तुमारी शादी के लिए घरवालों ने बजट बनाया तो यह हो गई है तब बना रहे होने वाली यह तब बनाएंगे तो आप एक अप्रिल से जो एर चालू होने वाला इसके लिए उन्होंने बजट बनाया लेकिन इस एर में आप पूरा का पूरा इंकम अन करोगे बरबर है जो नए प्रोविशन आये हैं वो प्रोविशन का कानून का फॉलो करोगे फर एक्जांपल हो सकता है इस एर में उन्होंने बूला कि अगर तुम अगर तुम यूनु कॉंट्राक को पेमेंट करते हो तो 2% का TDS काट हो तो इस साल जो भी कॉंट्राक्ट आप करोगे उस पर 2% का TDS काट होगे लेकिन इस साल भर में जो income कमाई इस पर tax कौन से year में दोगे March के बाद 31st March 2023 के बाद that is year 23 24 याने क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ budget का actual applicability कब आया first day of next year यहां इसका actual applicability आया क्योंकि जब तक आपका income earned ही नहीं समझता था तब तक आपको tax कितना pay करना ही है कैसे समझेगा कैसे समझेगा सर्चाज देना है या नहीं देना है जब तक आपकी total income ही final नहीं होगी तब तक कैसे समझेगा मालिक की भी है मिरको बोलो ना tax देना है की नहीं देना है income tax act 1961 what are rules एक एप्रिल 1961 को पहला बजट आया होगा रूल्स आर इंप्लिमेंटेशन अप्लाय कब से हुआ होगा advance proved act 61 and rule 62 it has got logic hence food income tax act 1960 and rules 1960 to kya kapral 2,000 1st April 1961 एक अपरिल 1961 को जो आया हो गा इसका इंप्लीमेंटेशन चालू ऑगा फरस्ते एप्रेंटेशिटी दू है N's Act 61 एंड रूल 62 थैंक्यू सो माच थैन्क यह इस समझने को कितना टाइम लगा तुमार को टेखनी कली चार से साधे चार घंटा कलका तीन आज का एक बढ़ी चार घंटे बाद तुमको समझ आएगा जहां से शुरुआत कि खड़े तो ही और लिक्ते दिये दो पेज किसे एक दो पेज लिख दिये हैं किते पेज लिख दिया हैं कि तुमारी एंड़राइटिंग खराब एक पेज के उप यहां जा रहा रहा है जीवन में है याद मी तो में हाँ हाँ गती है कर जहां खळ आज भी तो हुँआ जीवन में इनकम टैक्स आग नैंटीन सिक्स्टी एन रूर्स अब बोलो ऐसा क्यूँ विकास पूरा इंकम टैक्स आने वाले साल की लेंगवज में लिखा है फरी आपने आपको वापस से सुनों नहीं को समझा में यह कंण आपको एक और बार समय मुद्ध को तुमको अच्छे बच्यों मैं अपने आपको एक और बार समय रहा हूं ऑभी राओ, कुए nature नहीं था, विजे शून, देख बेटाँ विजे की विजे सुन, विजे सुन, विजे सुन, इद्राँ विजे कि यह सुनीदर कि बजट क्या होता है वीड़ा बजट टेर से बात कर रह तरहाई तरोटे नहां कि पुंप टिरे से बात कर रहा हूं मैं सून वकास दो प्रकार के बज्ट वटेयर इंतरिम अब बोलना वाज इंधिकल दो प्रकार के बजट होते हैं हाँ इंटरिम जेट सीफ इस साल में आता जिस आल याने एलेक्शन में एक बजट आता है कि दो वेरी गूड जिस साल वजट नहीं र बजट हमारे काम का है कि सिर्फ amendment portion हाँ तो यह जो amendment portion है फैनेंस act में आड कर दिया जागा , इसमें दो प्रकार के amendment होंगे बड़ाबड़े जो indirect tax के amendment हो उसी राद से लागू हो जाएंगे उसको बाजी करो डीटी के बाद GST पहले नहीं आता अब आता है डीटी बैरेक्ट टैक्स के अमेंडमेंट कबसे लागू होते हैं याने एक फरवरी दो हजार बाइस को जो बजट आया होगा चालू उसके उपर काम एक अप्रिल से ही हो चुका होगा लेकिन एक्चुली कब इंप्लिमेंट होगा इसके उपर टैक्स एक पाइगा ना तो पहले तो इंकम कमानी होगी तो एक अप्रिल दो हजार बाइस से लेके 31-3323 तक के जब तु इंकम कमाएगा राइट इसके उपर टैक्स तो 2324 में देगा जो भी तेको डेड़ बताएंगे उस डेट के आप से समझा तू अरे समझा तू, हाँ, अभी एक मिनट, खतम नहीं हुआ है, सुन, इसलिए, एक्ट नैंटीन सिक्स्टी, रूल्स नैंटीन सिक्स्टी, क्यों, क्योंकि इंप्लेमेंटेशन अगले साल से होता है, डीटी में, समझ मैं आया, पहले कमाओ, फिर उडाओ, पहले, फिर, समझे, देखो समझा, आभी बैट वापस, शान्ती में, हाँ, सो, अब मुझे बताईए, वेट, आपको नहीं लगता, कि आपका अटेम्ट, अगर में ट्वेंटी थी है, या जून ट्वेंटी थी है, for that matter, नवंबर ट्वेंटी थी है, या डिसेंबर ट्वेंटी थी है, आपके ल अगर में ट्वेंटी थी है, 23-24 के लिए पढ़ रहे हो, आने वाले साल के लिए, आप कब के लिए पढ़ रहे हो, आने वाले साल के लिए, आपका अटेम्ट अगर में ट्वेंटी थी नवंबर ट्वेंटी थी या जून ट्वेंटी थी डिसेंबर ट्वेंटी थी है, आप को इसनो और फैब्रेदेअ किके उन्हार कि अन्हार अario शुम को पर अभीужд को सबसाइब हाइब के ऊबजेट संज चाएक लेकिन घंट्रतिन रिटार वां शुम्नम हर टैविस प्झी स prisons रोरा ग। यह कब से लागू होगा एक्जाम्पल आपके लिए जवाब दो क्या मैं कह सकता हूँ जो बच्चा में 24 या जून 24 फार्द नवंबर 24 या डिसेंबर 24 दे रहा है उसके काम का है तो आपको जो पढ़ना है वो क्या पढ़ना है अपने बुक की पहली पॉइंट पे आप पढ़े होगे आज अमेंडेड बाइफ फानेंस एक्ट टू थाउजन ट्वेंटी टू समझा रही है यह बात आपको नहीं लगता है लिख लेना चीए है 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 ना समझा आया गया आपके खुली के बालिक आज जाना अपने दोस्त को भी यह समझाना उसकी आखियो भाई फुल रिस्पैक्ट चलिए है आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे यह रहा सिब्सक्राइब करेंगे है एक सवाल मेरे से पूछा गया है सर कुछ अमेंडमेंट रेस्ट्रास्पेक्टिव भी होते हैं अभी हम बहुत प्रिमेच और स्टीच पे इस समझने के लिए पर यह सवाल मैं अपने पास रखता हूँ ओके डन ऐसे हैं तो मुझे बताईए, even though you have an attempt in 23, still the budget which will come in February 23, do you have any relevance of that budget in your attempt, the budget which has already in place, that is Finance Act 22 is relevant to you all, even though अगर आपका mere attempt, किसी भी X, Y, Z reason के वज़े से हलता भी है, तो भी again आपको DT वापस पढ़ने का ज़रौत नहीं पड़ेगा, for November 23 or December 23, हाँ, अगर November 23 और December 23 भी हल गया, whether आपको ये वापस पढ़ना पढ़ेगा, yes, क्योंकि बज़ट ही चेंज हो जाएगा, क्या चेंज हो जाएगा, बज़ट ही चेंज हो जाएगा, समझा रही ही बात, वो, अब बताईए, 1961 का लौ, मैं 2022 में क्यों पढ़ रहा हूं, क्योंकि Act नहीं बदल रहा, Act के अंदर में क्या आ रहे हैं हर साल, Amendment, इसलिए 1961 का लौ, स्टिल अगर हम पढ़ ले, तो कोई तकलीफ नहीं है, क्योंकि Act is still fresh, सिर्फ year of passing वाहा लिखा है, बाकी हर साल आपका ये Act refresh हो रहा है, are you getting my point, हर साल ही क्या हो रहा है, refresh, do you need a break, no, say no, no, बले जाल जे नहीं यार पांच मिनट का, फट पांच मिनिट से जादे, दस मिनट वो आपस आना जाना लंबा हो जाएगा, हां, एक मिनट, एक सवाल है, कैमरा में हां, नॉर्मली एक जो पार्लमेंट में पास होता है, एक मिनट, आरम सारन, हां, बरबर, तो 1961 का ये पास्ट है, बिल्कुल, इसके इंप्लिमेंटेशन रूल 1962 से है, दने वालिक, सच्वान तुमको ब्रेक चीए, हाया ना, चाहिए ना, इमान दरी से, ओके, टेक ब्रेक और फांच मिनट, पांच मिनट वापसाओ, पर 6, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 1, 3, 4, 1, 3, 2, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 4, 5, 6, 1, 4, 3, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 1, 5, 2, 3, 1, 3, 6, 1, 1, 2, 1, 2, 2, 3, आएगा दो दिन रुक आएगा एक मेंट भाई सुनना भाई वहाँ से आके वहाले गेट ओपन कर पीचा से या वहाले गेट ओपन कर आएगा अब नाम देखे रहे हैं अब अब प्राव्लम यह है अभी यार मेरे साथ प्रॉब्लम यह है कि जो एड्मिशन है यह अल्रेडी फुल हो गया है दूसरा क्या है मेरे को लेने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं बट प्रिमाइसस तो ना आप देखो ना बच्चा कैसे बैठा है यार इसलिए मां बोल रहा है एक हाथ दिन लोगों कुछ मैने जोन दो हम भी ट्राइब कर रहा है कि अट लीस्ट दूसरा प्रमाइसस मल जाना तो हर बच्चा अटलीस आराम से बैठ पाए है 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 लेट में वरकाउट तुदे है है अब बैठ बैठने वह प्रावब्ल ने बैठने को प्रावब्ल नहीं है बिल्कुल नेक्स पॉंट इंकम का वही है हो है सेंटर के पास जाता है स्चिर्ट की साथ फ़ह स्पेसिवक पर्परल की रहता है क्या वहां कि वह कि आखना आटाए व्यक्ति मेरी दोन चांव मेरी ज़ती है, वहतने असे मेरी इंडप सुनाव गासु भांतए, थी अच्याग। अमेंडिके. अब यह वे अमेंडिके. चो होगे? वे बिती होटार, आइडी के लिये देगे? आउजी देगा. तर्म वे साइट कुछानें रहीं संत्राइड के शोरेशाथ भाज, अभी अट्रेश्मी रप्रेश्मी लिगर होता है। रतर्व या कि अज़ी प्रवार प्रवेट चान प्रवेट बाजर आशेगी एक बाजर को सुछित की आख प्रवेट सेख्डरी होगां है इजर गयों घुलता है इसलिंग को करना ओर मारादाता है अगर मेरा क्लास अविलेबिलिटी हो गया ना तो मैं रिजो दिनने कर दोगा हूँ प्रमाइश करना है। अब हमारे काथ ऐसा हुआ है क्मेच्टों के इतना त्यान मिला कि भूभी फुल हो गया और यह भी फुल हो तो इसी मिलें केल अगर कोई ओपिसमा भी किया होगा ना तो उसको अप्रण बोल दिया होगा कि भी या नहीं है कि भी अठाव को तरह पर पष्टों कि अब क्या हो रहा है जब तक क्या में को कि प्रमाइसस में मिलका आगर के मैं उसको वरकौत कर पाना और इसलिए उसके लोग करेंगर की अभी वहां पर है इनका होल गुरूप है अभी अधिने का हम जिनका हमी है एड़िशन के मापन कि अख्टकात गणे पिर्फों और दिश्क्रा भी का तर्फिह अजो हुद के अगषिए जात अग़िए मेरे पास को या तो कि अगतार देखिश यंद जवें कर तो लिए में आपको कुछी फॉच्छ लिगां से अपक गुले में आपको मुटस्तान में करहा इसे बच्छाह जो कम्रेटी में वो आई नी, तो ने इकपड वश्रू कर जाएं. तुमिट तेहीं करना, बरेक्सक्टेट जरूर है. जिए जिए स्थादी में तुमिटाम करना, हाँ ने भर्यशने серь Staat कर चूपने साथी में ने।ोपने ऊखी से डिर्वोन थे धाने, तूमिपनो स्थाव कर दर्थे में में जए्यून करना तेहिंगान ने रिदोए. प्र लोलो कि अचलो कि अचलो कि अच्छान राग गच्छान की अच्छान की कि अच्छान की यह भी जगाँ हैं प्रप्राज लिए सब्सक्राइब प्रुटे एतार डाल कि अजय को कि अजय कर दो कुआ झाल। गजल्दी जाए में, कि रिवलाग्त, पर दोटाए रिवलाग्त, पर गजल्दी जाए पर रिवलाग्त, तो अपादी जाए पकाद प्राप्ष टुम्ड़ान। क्तार करते हैं आजयोगग नविए भुशायन नवर्णाश मेरतोब गिए भुशाया थार्सांव। अजया। अबिस्सटैने, फिक संट संट सनगरे को आपने, तको बसेरा हैं है, तो जद्ञेने विद्ञें करका है, इसकाफन है न कार। जुनाले पादि में और जुए में में जुएंदा आए हरा मज़े रखार है बात का जो तो जो जो नहीं हजा, जो नो जो नहींड हो आतो जो आज तो मुझी करते हैं कर दो जो आनके जो जो नहीं हो कि छपिट पर यह को अधिकशन हुआ यह को अधिक सबस्क्राइब में करें दो जुद करें आपकर जात्राइब अज़ी प्रॉप अधी कोई और चाहिए, प्रफी ग्रास के बादेखे, के फुर लोगें, भी रॉपीरु भी रॉपाइड है, वो प्रॉप एक समय को अज़ी प्रॉप रॉप आधो, यह वी अज़ी प्रॉप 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 बधार्पिश किया था? यह जो जो बाद सब्सक्राइब करें तो जो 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 बाद है बोडी राजन आएंगे तो जो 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 बाद करेंगे जो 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 फो जो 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 किसे फानी रत्वोन है और मेरे चारजर भी अर्ज करवाना है एक बार नहीं और भीजवाना चलो चलो करेंगे आओ बैठो चल करो दो मिनिट एस वेलकम आफ्टर दे ब्रेक बच्चो सबसे पहले दो मिनिट कॉंटेंट को रुको और मेरा एक बात सम्झो ठीक है सो देर आर मेनी स्टूडेंट बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका अभी एडमिशत नहीं हुआ है क्योंकि नीचे उनको अल्रेडी बूल दिया गया है और इट इस अल्रेडी क्लूस्ट राइट मेरी एक बात बहुत ध्यान से सुनें सबसे पहले मैं यह ट्राइ कर रहा हूं सबसे पहले मैं यह ट्राइ कर रहा हूं कि हमें कोई और एक प्रमाइस मिल जाए ताकि एवरीवन कुट सिट प्रॉपरली ठीक है तो एक तरीका मेरे पास यह है कि मैं एक प्रमाइस सर्च कर रहा हूं जो और इस से बड़ा हो शायद एक और क्लास्टों हो जाए ताकि हर एक जन आराम से फैल के कुछ लोग सो के आराम से लेक्चर ले सके अगर यह नहीं होता है तो as of now मेरे पास जो एक solution अभी available है वो यह है कि अगर आपका पूरे ग्रूप का admission नहीं हुआ होगा तो still वह वाला जो बैच है अपना batch number two वहाँ पे करीब seven admissions है जो पूरे ग्रूप के है मतलब complete ग्रूप वाले क्योंकि वह जितने बच्चे बैटे हैं वो सारे complete ग्रूप वाले राइट जिनका पूरा ग्रूप ही हमार पास है इसलिए we could manage the time as well so अगर किसी का अभी तक यह नहीं हुआ है तो पूरा का पूरा ग्रूप के अंदर में वो काम हो सकता है यह दूसरा solution है तीसरा solution जो एक और मैं work out कर रह जो आपके teachers होंगे उनको आप lose out नहीं करेंगे तो वो एक option हो सकता है फिर उस case में हमें क्या करना होगा कि जो बच्चा यहां पर आगे बैड गया वो बैड गया जो बच्चा लेट आया for any reason वो at least virtual में बैट ले और कोई doubt है तो मेरे से पूछ लाए and I could be visiting over there तो as of now मेरे प उससे आप directly है आ सकते हो because although Darshan sir is also having same crowd तो ऐसा भी हो सकता है कि Darshan sir भी महा ले ले और उसके बाद आप lunch करने के बाद directly prestige पर आए तो यह चार option है जो as of now हम लोग workout कर रहे है because we don't want कि किसी भी बच्चे का एक भी बच्चे का क्या हो नुकसान हो ना हमारे end पर ना आपके end पर तो as of now यह चार solution मेरे पास है आप इसमें से जो solution पर workout करना जाते हो many student are coming and saying के sir मेरा नहीं हो पाया था admission या for whatsoever reason I can understand कि कुछ ना कुछ जरू मजबूरी रही होगी जब यह नहीं हो पाया and next batch को at least आप communicate करके रखेगा आपके जो juniors होंगे उनको कि भाई यह काम तू पहले से क करके रखना right but as of now you know थोड़ा सा patiently hold करो क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि बहुत सारे बच्चे जो यह बोले कि मैं online करूंगा तो यहां से at least फिर उतना space भी accommodate हो पाएगा तो एक दो दिन का थोड़ा सा you know यह क्या बूल सकते है जंबल है but let us work out मतलब थोड़ा सा time दो कल हमारा भ के हम खुद प्रिमाइस कर रहे थे क्योंकि this was a sudden thing I hope and expect just a little cooperation वाकि हम बैठें टेंशन मतलो यहां पे जो अपना time कुछ 10-15 मिनिट का मिस भी हो रहा है डोंट वरी एकाथ संडे मैं जानता हूं आप मेंको देदोगे लो सरे काम करो आप ले लो एक संडे जानता हूं मैं आप तुमको नहीं लगता तुमने ऐसा करना चीह मिर साथ करना चीह न हो सकता है तुम में को बोलो सरे काम करो गन पती की चुट्टी मत दो मैं ऐसा बोल रहा हूं और देखो तुम में को बोलोगे बरे बरे में तुम्हारी रोज याद आती है तुमको भी एक खाद दिन आ जाए इसार सलो एक काम करें संडे हम बोरी हो रहे हैं चलो लेक्षरी कर लेते आपका मैं जानता हूं एक दिन आपके दिल से जरूर निकले कर लेगा अच्छे का से मूण में अच्छा नहीं लग रहा तरफ को चलो बेटा अब आते हैं सबसे बैतरीन पार्ट पे ब्रेक के बार आप सबीके स्वागे ते आते हैं सबसे बैतरीन पार्ट के उपड़ विए चार शब्ट पढ़ने ते लिए आज तक इनकम टैक्स एक नाइंटीन सिक्टीवन अग्ट तोड़ताड कर लिया टैक्स तोड़ताड कर लिया नाइंटीन सिस्टीवन को आज भी क्यों पढ़ रहे हैं इसका भी लॉजिक समझ लिया क्योंकि हर साल क्या रहे अमेंड्मिन पास वोता है एवरी येर दिस गॉन टू रिफ्रेश अपन तुम्हें लिटरली जगडा करना ठीक है मैं आपको अलग अलग एक्जामपल दे रहा हूं मैं को तुरंट जवाब नहीं चीए सोचिए पहले कि क्या यह इंकम नहीं है और फिर हम एक एक करके डिसिजन लेंगे इस पर आई यू रहे तो बात उन में हो किया दिए मैं हूं अपन ड्रग्स बेचते हैं अगले एक्टिविटीज में इन्वाल्ड है शुदान मिर्जा जो वंस अपाउन टाइम इन मुंबई में मैं बड़ाइब बड़ाइगे सुनका बहुत अच्छा करेक्टर है in real life तो अपन ड्रग्स बेचते हैं स्मगलिंग करते हैं हावाला कर पैसा कमाया क्या यह मेरी इंकम है मैंने जवाब पूछा आपसे मैंने बूला सूचना है है यही प्रॉब्लम है तुम इंस्ट्रक्शन सही सुनते नहीं हो पहले ध्यान से सुनों अपने मन में रखो फिर जगडा करेंगे इसके उपर और जगडा मैं नहीं करूँगा आप दू लोग करेंगे कोई तो एक जन्व फिवर में और एक जन्व ओपोज में होगा यह दो लोग जगडा करेंगे हम सिप सुनेंगे ठीक है दूसरा दूसरा ज्यान से सुनना रैट सो मैं ड्रक्स बेचता हूं मैंने मडर करके पैसा कमाया दूसरा मैं चंतन की लिए लर लक जीब में डाल दिया क्या यह मेरा इंकम ए को नेक्स्ट नेक्स्ट में वहाँ के मंदर में गया गवान को पैरों एक दिन बच्पन में दात तुड प्पा ने सोने का दात मंद्वाया था पैसे की जुरूत पड़ी सोने काह prag बेच मारा, क्या ये मेरी इंकम है, अपनी किडनी बेच मारा, पैसा आया, क्या ये मेरी इंकम है, मेरे रिलेटिव घर पे आये, चार गाली के अलावा, एंड में, सव रुपए पकड़ा के गए, आपको तो मालने में होदिस रिलेटिव सार, शाला एक बहुत बात कहने जा र रहा रहा हूं ठीख धने सुनना जिंद्न की मिना पॉजिटीव समस्झ आता है निगेटिव समझ आ था एक सो ब glut यह जो समझ नहीं आao दाइगा व्यमान है इसके बाद में मैंने क्या किया किया कि किराना की दुकाने वैब कि सामान वेचा यह बीमिंग में किराया आता है मेलों और यह जींगत किया में geology विद्विट। मिला क्या मेरी है है जुआ सट्टा लॉट्री ड्रीम इलेवन कसीनो गैम्लिंग बेटिंग शर्त लगाना इससे मुझे पैसा मिला क्या ये मेरी इंकम है शर्वात करते हैं पहले कंसेप्ट से मैंने स्मगलिंग की मडर किया दियाड़ सो रुपिया दियेगा गांजा इरुएन का दिन्दा पैसे आए क्या ये मेरी इंकम है हाँ या ना आए नीड वन परसंट उसे येस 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 एक येस येस एक परसंट नो ये इंकम नहीं हो सकती गुड़ ठीक है भाई एक मिट खड़े हो जा तू भी बच्ची खड़े हो जाओ आप भी लड़ो देख के बात कर देख के बात कर हां और जो लोग ऑनलाइन बैठे हैं आपको दिखनी रहा मैं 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 इनको ये रिप्रेजेंट करना चाहता हूं हाँ आप्जेक्ट मैंडम स्मगलिंग ड्रग्स ये सब दो नंबर का पैसा है और ये इंकम नहीं हो सकता ऐसा एक वेक्ति कह रहा है पैसा तो पैसा है गान्दी जी के नोट पे शकल को जई है इंकम इंकम होता है, पैसा पैसा होता है वह कहे रही है गॉर्मेंट के अब्जेक्टिव से पैसा कैसा है गॉर्मेंट कभी भी को प्रमोट नहीं करना चाहती पैनल्टी लगा वो अलग बात है पैनल्टी तो तब लगीगी जब वो धान में आएगा कोई गलत कर रहा है बताएगा भी देखके बोल डरी तुस्से है क्लाइंट के लिए लड़ना है तिरको समझ रिये बच्चे आज ऐसे खुखार लोगों से डरेगी कल चलके कैसे जीतेगी इन को से डरने काने भाई खडा युदर आगवल ड़ीट यह इनका में एक मिनेट पैसा पैसा होता है ख़दमात कोई धन्दा छोटा नियोता थन्दाश बड़ाव धरम नियोता इनका में आपके मैंने मैं लोड यह कोट का ज्यान बटका ले हैं आए अब्जेक मैं लोड मैंनी मानुगा क्या मतलब होता है एक मिन्ट हुआ यू आपको जिल में दूना एक मिन्ट गलत क्या पेनल्टी लगाओ वाईसा बात सुनों गलत क्या पेनल्टी लगाओ वर इंकम तो है दो बैठी और वोला कि सीने हां बुला था इंकम है हां इंकम है हां हां इंकम है कॉन बोल रहे हैं नहीं है नहीं है बोले है इंकम है नहीं वाला ची यह तुम दोने तो यह सेम टीम में हो हाँ इंकम है मैं कहता हूं नहीं है अब कोई नहीं लड़ रहा तो मैं तो लड़ू आज एधर आज एधर हाँ बूल भाई इंकम है को है कि इंकम इंकम तो है कि मेरा यह कह रहा है बात बरबर एकद मई लेकिन मेरी एक बात समय का नाम करने का मतलब यह तो नहीं तो इसका नामी करन कर दो अगर अगा अगर इन लिगल एक्टिविटी को बढ़ावा दे दिया तो गवर्मेंट के लौ रेगुलीशन की लोगे मनने का लॉजिक क्या है अगर आप इन लीगल एक्टिविटी के इंकम को इंकम कंसिडर करेंगे तो एक बात समझे की से इंग अच्टिविटी इसको बढ़ावा कर रहे हैं तो यह मतलब नहीं कि आप उसे कैसा समझते हैं देश उसे कैसा समझता है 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 ना आपकी नजरों में हो बहुत खूपसूरत है जरूरी नहीं सब के नजरों में हाँ हाँ सबस्akat कि एक से भनी एक है कि य हो क् आक य है कि चरुंड़ू है मैं आप से यह पुड़ी का रहा था दोजार का नोट मिला इंकम है क्यों कि अरे नहीं दोजार मिली ना कैसी बाते कर रही हो मैंडम देखो आपको पैसे मिले इंकम ही ना अंड थोड़ी ना भाई साम मेरी खेर यह तो वह जो मैं को बीवी ने दिया आज खर्चे के लिए हां मेरा डेली का सब्सक्राइब करते हैं तो तुमको पैसे चाहिए क्यों उस पगली को कौन बता है लड़कों के बहुत एक्सपेंसर होते हैं कौन समझाए उसे चाह 25 रुपे की हो गई है कौन समझाए उसे खेर जी से नहीं समझा पोगो कौन है हमारे आदे जोस्तों यह सोचके घर से बाहर निकल रहे कि यह पैसा ला रहा होगा खेर चोड़िए विदे पॉइंट इस दोजार रुपे में को सड़क पे मिले इस अन इंकम तकलीव कहा है इंट संगे नो माम इट सगें सोगेन इस अनकमनो अरे अक्टिविटी कुछ नहीं की मतलब ऐसा तो रहा होता है यार मतलब या आप ये कहना चाहरे हैं इंकम कमाने के लिए कोई अक्टिविटी का होना ज़रूरी ऐसा यार फिर ऐसे तो मेरे को लोटरी का टिकेट का नंबर लगा वो भी तो मेरे कुछ कर नहीं रहूं वो तो लग बाई चांस हुआ ना ये भी तो बाई चांस हुआ कमाया वाइनकम रहता है सर लोटरी में आप क्या करते हो पील मुशन मानो में में जो पैसे हमाय उसको भी इंकम मानो पैसे में पैसे कमया वी इंकम मत मतमानो जो चापीर से पासे हम प्यांस को बीइंकंअ Ma night आप एंध Exposed Al Knowledge कैसे डिफाइन अधिकल नया वड़ भार आया है वैसे में आपको बता हूँ एथिक्स इस वेरी ब्यूटिफुल वड़ इन बुक्स अध्युली इन प्रैक्टिस में यह कुछ वरक नहीं कर रहा हां जी बच्छे बोलो तो भीटा काम दूसरे नहीं कि और मजे आपको मिले तो यह इंकम कैसे है ने ने अ पाथ कार लोगे है अरे अधिन मिन दाट यार इंकम कैसे हां बच्छे हाजी अधिन मिल गया हाँ चले नहीं क्लेम किया कर दिया तब तो मेरा कुछ वह इनी मेरे आथ से चला गया हाँ तो सर मालो ना मैं चे मैंने रुका कोई नहीं आया अब इंकम हो गए मेरी हाँ तो ऐसे बोलो ना जनाब इंकम है हाजी बच्छे थू बिजनेस या प्रोफेशन से जो पैसा मिलता है वही इंकम है तो फिर जो रेंट कलेक्ट कर रहा हूं मैं वो बिजनेस और प्रोफेशन कैसे हुआ सर और जो डिविदेंट कमाया वो तो मेरा धन्ना नहीं है जो इंट्रेस्ट कमाया वो भी मेरा धन्ना नहीं है यह पैसा पैसा मिला इंकम है मैंडम का बड़ा क्लियर कंसेप्ट है हाँ नहीं है क्या बुले पर गेम तो है न अच्छा ठीक है हाँ जी हाई मेरा कह रहा है सब्सक्राइब आप निगा ड्रग्स इल्लीगल है पर हॉस्पिटल में जो ड्रग्स यूज ओर रहा है वो तो सर विर वो भी तो इल्लीगल हुआ सर अंडरस्ट एंड़ा ट्रग्स मेडीशिनल ड्रग्स नॉन मेडीशिनल ड्रग्स अल्वेस पर्मिटेड ईए इसी जगने जाते हैं तो चलिए तीसरे एक्जांपल बिचलते हैं कॉनलोजिन पर नहीं पहुंच हो मैं हाँ बुल बिटा बुला इंड में हाँ कि गांजा की खेती कि अरे एक मिनिट मैं क्या बोल रहा हूं तुम क्या बोल रहा हूं नया है वह अरे आप समझे रहो कोट रूम में जब दो लोग जगडते होंगे क्या सीन चलता होगा कि अच्वाती होट Kenya क्या आधना थी आधनी एक तरफ करना चाहने इंट में तो पर नमिलिए अपनी लगता यह फ्रूप रूप करना चाहिग अन पर्सक्राए प्सक्राइब कम जाए निख रंदे ना मों लोगर टायओ पर टूम यह तूम प्रूपर ना चाहओगी वह में न सब्सक्राइब में एक पर इतने सारे दोस्त करें यह लग अलग बात करने जा रहे हैं आधी विट्चेंड में हाँ मैं माम गॉवर्मेंट इसन अंटिफिश्चल एंटी उनको आई जी नहीं है जल्च नजर वोगाइस कि एनिकम है और ऐसा नहीं है तो आप बिजनेस ए प्रोफिशन बहुत सारे नियों सकते हैं हैं हो बहुत सारे हो सकते कितनों का लिखते बैठेंगे यह एथिकल realize जितने यह लोगों को लिखा होता है यह यहां तो कुना gelecek इन मुझ के लोग नहűंच के लोग बलंबिचकारी उधर ही करते हैं जैन मुझ के था कि हमने किडिनी बेची क्या यह इनकम है एक ची है हँ एक ची है ना ख मेन आ आख कोई लड़ने के लिए ट्यार पर आख करोगी सुच्छ एक शीच calculation क्या और के आख जा कोई कीडिनी बेचे लनकम माइं एक रहए हाँydी बैट पाइसे कोई इस नो my इन देटो आ. कि एक मेंड़े गुण हां इंकम इसलिए में है क्योंकि कुछ करके ने कमाया कुछ करा होता कुछ का किड़नी था बेच दिया इंकम है मेरे एक दोस्त ये कह रहा है कैमरा आ सकता है उनके उपर कि नहीं वह उदर नियाएगा अच्छा ठीक है ठीक है आप बुलिए बिटे किड़नी बेची पैसा आया किड़नी बेचने में में दम लगता है क्या किया मत बोला आईसा पड़ा था अख किड़नी भूत किड़नी निकार लिया या है का बात संबरा हर भा जात का कसूर नहीं होता हाँ जरूरी था कि लड़के जो सोच रहना है ठीक है अपनी सोच को थोड़ा ऐसा सीमें तरको जीवन में ना लाइक हो रहे हो तुम लोग दूसरे दिन हाँ जी कि यह हाथ वाले वर्ड पहले बाजु करो शाला में अगमी नहीं है इसमें एक मिनिट वह मैडम देखे आपको प्रिम में मिली चीज है कि अपने बेच के पैसा कमाया इंकम है पैसा इंकम है खतम क्या लीगल इलीगड अरे भाई एक बात समझो नोट मेरी बात समझे आपके भिहाब पर एक्जामपल दे रहा हूं नोट यह है नोट पर लिखा होता है मैं जिसका हूं मैं उसका हूं जिसके हाथ में हो उसका हूं यह थोड़ी निकाथ यह कैसे आया क्या पता कल मैंने यहां पर आकड़ा लगाया ता तीन नमबर आया सव रुपे मिले अब है अब नोट पर तुर इन लिखा है बरे बर ना बच्चे ऐसा इनने का मैंने नहीं है और यूरे श्याओ केस बेढ़ जाओ लड़की के हाथ में केस गया मतलब हाँ जी कुछ किया तो ही इंकम आएगी इधर वाले नकल से उधर बैठो हाँ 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 मैं क्या टू यह आप इसमें करते किया रहे है कौन सी यूमन् में एक्टिविटी और यूमन स्किल इंवाल्डेस में कोई तो अप्लिकेशन आफ यूमन स्किल ना चीए था बढ़ार ना कि कहिना क्या चाते हो जीवन में हाँ हाँ एक मेरे तुकिस साइड में बोल रहा है इंकम है या इंकम नहीं है इंकम हए नहीं है रिद्धिया हुव भी बहुं हाँ बहुरी तो आई तींक केश जी टाद नंहीं हाँ जी महीला वरसेज महीला अब आगा मजा महीला वरसेज महीला अब आएगा मजा हाँ आपके अपोनेंट माहं तो नहीं हुआ है पानी पी बच्चे तो पानी भी उन्हें पुरा मिचानॉमिक स्टीन भी और पेसा आया तो पैसा थो पैसा के सा पैसा है यह आउट अफ्ट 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 अवाली चीजों को आप इंकम नहीं बोल सकते बरबर ऐसे बोला आपने एक मिनुट मेरी बात ध्यान से सुनना में इनको पोस्ट करना जाओंगा माइलाड कोट कर रहा निया भटकार रहा जाते हैं इन्होंने कहा कि लव यह सोचों किता लफड आयना जीवन में नेक्स्ट केस नेक्स्ट केस मैंने मेरा दाथ बेच मारा सोने का अब है ओनलाइन कह रहा है सर इफ यू रिसीव मनी इस अन इंकम नो माटर हूव यू रिसीव इट इस त्री वर्ट शेस इस रिए ओनलाइन अरे फेस्टू बेस वाले ना लाएं कि तुम क्यों हो रहे हो हां चलिए चौथा मैंने सोने का दाथ बेच मारा क्या यह मेरा इंकम है हां यहां हां यहां अब क्या तकलीप है भाई तुमको इसके पहले वाले केस में तुम क्या बोल रहे थे किडिनी के लिए अब बात कीमत किये बिटा अच्छा तो सोने का दाथ पेचने पर हमारी जंटा कह रहिए कि भी है यह इनकम है अच्छा है नहीं है अच्छा और भी एक example था example था वो मंदिर का मैं मंदिर में गया imagine there is no trust imagine there is no trust एक मंदिर में गया बगवान के सामने 500 रुपे चड़ा दिये क्या बगवान की इंकम है क्या बगवान की इंकम है हा या न बगवान की इंकम है साब बगवान की इंकम है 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 मालम नहीं सर हां और कोई इधर नहीं है तुम लोग क्यों बैठे वह यह इतने शांत बोल दो तुम इंकम है अई नई नाई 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 हां ने बाई जी क्यों नहीं है बगवान ही है तो धुमन है ना है बगवान ही है था यूमन है अब तो एक्जिस्टेंज परी सवाल अचुका है सोचो कितना बड़ा इशु है ये भी बरे बरे चलिए नेक्स अवाल सट्टा जुवा आई पेल ड्रीम एलेवन कसीनो कैमल रेस होर्स रेस मुर्गी रेस चुहा रेस रैट रेस वाट्सुएवर इन शॉट इन सारी तरह के अक्टिविटी को के बीसी स्प्लिट्स विला इस बिग बॉस और वाट्सुएवर इस तरह के अक्टिविटी क्या ये इंकम हैं इस इंकम है तो रोडी में एंड में जो बाइक मिलता है यह आजकल कार देते क्या अप्ग्रेड हो गए के लोग कार दे रहें अप्ग्रेड हो गई लोग ठीक है मेरे टाइम पे जब रोड इसके बाद हमारा कुछ नहीं देखना हुआ दिख भूस हम घर पे कर लेते हैं अ Cubah जबदी चोन देकर यह मेरी इंकम है तो dreamland पर पैसा कमाया थिएप एस हर में पैसा कमाया क्या ये इंकम है अगर आप ये इंकम कह रहतों तो कुछ देर साब लो लुक अव चांस नोच लुक अव चांस नोच लुक अव चांस यस पोकर खेला हुआ इंकम इवरीथिंग विच इस लीगल और टैक्सेवल ओके हां बूलो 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 मैंडम कह रही है कि यह देखो जो कमाया तुमने लीगल इलीगल को रखो बाजू इस निंकम वो टैक्सेबल रहा नहीं है इसका बाद मेडिसियन लेंगे इस निंकम हम बैट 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 खड़े में पैसे आए पैसे आए तो भाड में कौन जाए पैसा है आदमे अच्छा कैसे आया वो तिल लगा नहीं गया हाँ वो बोल्रें लेको ए लिगल इलीगल को करो बाजू पू इस निक गौल इनकम और पूर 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 इंकम अनुरांग सिंग ठाकुर जी करेक्ट इन्होंने लाया था जी एस्टी पे अटरा परसेंट पे कैम लिंग्स के ऊपर है ओके लोके अगर स्किल इन्वाल्व है तो इनकम है बट प्यॉर वेजरिंग इन्वाल्व एक यह बात करते हैं दिविडेंट की दास्ट कंशेव इन इंकम है नहीं है इनकम है नहीं है अब इसमें तूम क्या मेनत कर रहे हो दिमाग लगा के हमने इन्वेस्मेंट किया, ओ, तो फिर तो हर कमपनी ने तुम्हारे दिमाग का पैसा देना चीए, but dividend paying is not mandatory, payment of dividend is not mandatory, it is the company's choice and availability of profit, it is the company's choice and availability of profit, आरे हां, ब्रो, सो बताओ न, income है नहीं है, चलिया है, अब चलते हैं, मेरा भाई कहा रहा है, चलिया इस पर भी एक discussion लेते हैं, एक minute का, मेरा भाई कहा रहा है, हर वो चीज जो हम books of accounts में दिखाते हैं, हर वो चीज, जो हम books of accounts में दिखा रहे हैं, वो income है, तो ये मेरा भाई के घर पे सोने की इटे मिली थी, अब उसको tax करने का right नहीं हमार पास, क क्योंकि उसके घर पे मिली है, मतलब books of accounts में तो होगी नहीं, और books of accounts में होगी नहीं, मतलब अब income नहीं है, तो income tax वालों को तो कोई right ही नहीं होना चीज़ता है, entry number 82 बेभी, अगर आपके logic से चले तो, पेनल्टी लो, हाँ, पेनल्टी लो, दे दोगे, ट्राफिक पुलिस का चलान तो देते नहीं, पेनल्टी दोगे तुम, वैसे, ये लोग जो पेनल्टी की बात कर रहे हैं, इनको पता है, income tax में पेनल्टी कितनी है, income tax की पेनल्टी जो है ना बिटा, ये 200% तक जाती है, 200% of tax payable, और tax payable यह ओ निकालता है, समझे रहे हो बात को, चलो, अब आते कंसेप्ट के उपर, income, income, त्यान तो सुनीगा, लिखिये साब, income, income means receipt, but, but, every receipt, is not an, income, income means receipt, पर हर रसीट, income नही ओत्ती, income means receipt, पर हर रसीट, income नही ओत्ती, income means receipt, पर हर रसीट, income नही ओत्ती, रिशीट को आपको दो पार्ट में डिवाइड करना चाहिए है देखो वैसे तो इंकम की एक डेफिनेशन है पर आपको मैं इससे बहतरीन तरीका बताता हूं इंकम को कंसिडर करने का इंकम मेंस रिशीट पर हर रिशीट इंकम नहीं होती हर रिशीट इंकम नहीं होती हर रिशीट इंकम नहीं होती है रिशीट दो प्रकार की होती है दो मिलेट के लिए हाथ रोकना रिशीट दो प्रकार की होती है एक होती है कापिटल रिशीट दूसरी होती है रिवेन्यो रि इंकम नहीं होती है के अंदर में आती है चार चीजे क्यापिल रिशीट में आती है क्या रिखना कुछ भी मत आर नॉट लायबल टू टैक्स unless specified capital receipts are not liable to tax unless specified capital receipts taxable ही नहीं है जब तक के वो specify ना कर दिया जा specifically act के द्वारा right revenue receipts are always chargeable to tax लिखना कुछ भी मत सिफ सुनते रहो are always chargeable to tax बरबर है capital receipts चार प्रकार के होते है पहला loan example समझते जाएं loan bank ने में को लोन दिया दोस्तने में को लोन दिया पैसा आ गया every receipt is not an income यह मेरी लिए liability है यह मेरी income नहीं तो पैसा आया कुछ बच्चे यहां पर जो explanation दे रहे पैसा आया तो यह income है गलत हर पैसा जो आपको मिल रहा है वह आपका income नहीं हो सकता हो सकता है यह loan हो सकता है किसी अन्य प्रकार की liability हो लाइक डिवेंचर और bond liability is a much wider word loan is included in liability but हम bond यह debenture होगा बॉन यह debenture है पैसा आया होगा against the bond पर क्या है आपकी income है company debenture issue कर रही है cash and bank account debit to debenture to particular person whatever contra entry आप जो पास कर रहे हो क्या ही आपकी income है नहीं यह आपकी receipt है पर हर receipt income नहीं होती तीसरा capital capital is all also covered in the definition of liability only but मैं आपको सिव अलग अलग पार्ट में बता रहा हूं right capital मैंने मेरे business के अंदर में पैसा डाला मैंने मेरे business के अंदर में क्या किया पैसा डाला right so आप मुझे बताईए business के लिए यह income होगी क्या person and business are separate legal entity business के लिए income होगी क्या हो नहीं वो क्या है उनके लिए liability और चौता है बिटा personal effects चौता क्या है बिटा personal effects personal effect मतलब जो चीज़ आप अपने personal use के लिए use कर रहे हैं इसके लिए कभी भी आपको क्या नहीं आता tax let me give you few example आपने आपके dad को देखा होगा उनने पुराना scooter या पुराना car sell किया क्या इस पर कभी उन्हें टैक्स भरा नहीं आपके घर पर रदी sell होता है टीवी sell होता है fridge sell होता है sofa sell होता है यह सारी चीज़े personal use के लिए use की गई है जो चीज़े personal use के लिए use की जाती है right इसको जब आप बेचते हो इसके ओपर क्या नहीं आता है income नहीं जनरेट होता है for example आपका mobile आपने OLX पर अपना mobile sell कर दिया क्या यह आपकी income है answer is no क्या यह आपकी income है answer is no इसे income माना नहीं जाएगा क्यों नहीं माना जाएगा यह क्या है बटा personal effect हाला कि personal effect के कुछ exception भी है there are certain exception refer capital gains for example gold and immovable property gold and immovable property are seriously exception to the use of personal effect for example suppose मेरे हाथ में यह ब्रेसलेट है क्या मैं इसे personal use के लिए यूस कर रहा हूं मैं जब भी इसे बेचने जाओंगा I will be liable to tax इसे capital receipt नहीं माना जाएगा exception में covered है क्या में covered है exception आपने देखा होगा आपकी मम्मी क्या करती है old gold देती है और बदले में new gold ले लेती है is this transaction subject to capital gain yes is this transaction liable to tax yes because this is covered in the exception to personal effect भले ही आप उसे personal use के लिए यूस कर रहे है पर इस पर tax आएगा so there are certain exception दूसरा है immowable property for example आपका घर जिस घर में आप personally रह रहे हो यह तो personal use के लिए use हो रहा है इसके उपर capital receipt आना चीए था इसे exclude किया गया है immowable property जब आप घर जिसमें आप रह रहे हो आप इसको बेच रहे हो this will be liable to tax so there are certain exception और भी बड़ी list है ऐसा नहीं इतना ही है पर हम वो capital gain में देखेंगे तो चार चीजे किस में आती है बटा capital receipt में आती है तो जब भी पैसा मिले सबसे पहले अपने आपसे सवाल पूछे क्या यह loan है अगर हाँ capital receipt not liable to tax अगर ना revenue receipt right आप इसको ऐसे categorize करना चालू करो आप यह छोड़ दो कमाया कैसे है आप इसको इस तरह से सोचना चालू कर दो that is it a capital receipt or revenue receipt if it is a capital receipt not taxable except in the case जहां पर दियावा है if it is a revenue receipt always chargeable to tax always chargeable to tax are you getting my point so सबसे पहले पैसा मिला सोचने का यह यह loan है क्या यह liability है क्या यह capital है क्या यह personal effect है अगर हाँ आया तो capital receipt not chargeable to tax अगर ना आया तो every receipt which is not a capital receipt is a revenue receipt always chargeable to tax अब एक एक सवाल पूछता हूं सबसे पहले मैंने smuggling करी डाका डाला illegal चीजे बेचा लगा application करो लगा application करो capital receipt है revenue receipt है कैसे decide किया क्या यह loan है क्या यह liability है क्या यह personal effect है क्या यह capital है क्या हुआ यह revenue receipt revenue receipt is always chargeable to tax आई यह आपको supreme court judgment पढ़ाता हूं इस concept के उपर एक supreme court judgment है ती एक कुरेशी ती एक कुरेशी सुप्रीम कोट का एक judgment है judgment में हुआ क्या था चलिए ध्यान से समझते है केस में हुआ क्या था केस में यह हुआ था that as I see was to a kureishi जो कुछ चीजे क्या करते थे smuggle करते थे इंडिया में एक दिन smuggling के दौरान क्या किया इनका जो goods था वो confiscate कर लिया custom department वालों ने क्या कर लिया जब्त कर लिया confiscate कर लिया custom department वालों ने अब जितना इन लोगने confiscate कर लिया पी ये एक मिनिट आपका गुड्स कस्टम डिपार्टमेंट वालों ने क्या किया है कॉन्फिसिकेट किया है यह आपका लॉस नहीं है आप इल्लीगल अक्टिविटी कर रहा है थे टीय कुरिशी है अच्छा सरी अक्टिविटी में आज से नहीं कर रहा हूं पिछले 15 साल से कर रहा ह यह अक्टिविटी में पिछले 15 साल से कर रहा हूं लेकिन पिछले 15 साल से मैं इस इंकम पे टैक्स भी दे रहा हूं अगर आप कह रहे हो कि यह इल्लीगल है तो मेरी इंकम भी आपने टैक्स नहीं करनी चाहिए अगर आप मेरी इंकम को टैक्स करते हैं तो मेरे लासेस को भ सब्सक्राइब बात समझे सर क्यों नहीं होना चीए यह कामिकलत मेरी जब इंकम टैक्स करने की बारी आ रहे थी तब तो बड़ा इंकम है टैक्स दो इंकम है टैक्स दो आज जब मेरे खणचे करने की बारी आ आज जब मेरे losses claim करने के बारी आ रहे हैं आप मना कर रहे हैं इसका क्या मतलब हो I like you as a friend आपको मेरी income पसंद है पर आपको मेरे losses नहीं घ्यान से सुनिएगा जो तुम मेरी success में रहना चाहती हो मेरे बुरे समय में भी साथ रहना होगा बात समझ रही हो और जो तुम मेरे बुरे समय में मेरे साथ नहीं तो मेरे अच्छे समय की डिमांड कैसे कर सकते हो मेरी एक्स के लिए था ही है आप समय नहीं आपन भी समय खेर वो बाद में कभी discuss करेंगे दंदे जान देते हैं आपने अगर मेरी income इंकम कंसिडर किये सर पर क्या सकते हैं एक्टिवटी आप अलग वेडिव आप समय की एक्टिविटी है कर सकते हैं एल लिगल एक्टिवटी अ पक्का इलिगल एक्टिवीटी सोच ले पका शौरए तु इतने सालों से जो मैने टैक्स दिया रिफॉड कर तो अ कॉप संधी मुझे मेरे सारे में आपको अगर मेरा टैक्स इदा आप इतने साल उसे मैं अगर आपको समझ में आ गया है कि इंडील है मैं इमानदावी से इंडील एक्टिविटी था तो भी टैक्स दे रहा था अब मेरे लोस हुआ है आप मेरे लोस को चुछ गरो हो और अलिंकम सारे डिटेड ओल एक्टिविटेड खत्म अलों करो मैं अटरपोट में यह जज लॉए एक मिनिट आपने इंकम टैक्स में लिखा है वाट इस लीगल वाट इस लीगल अब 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 यह तो आप भी समझ सकते हैं कानून क्या कह रहा है वह बताओ लोग में लिखा है क्या लीगल है क्या इलिगल है इस लीगल है यह तो सिब इनकम की बात चल रही है एक्जाटली इनकम इस इनकम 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 टैक्स अज नथिंग टू विट लीगल और इलीगल सिविल प्रोसीजर कोड एक सेपरेट लॉव बनाया गया है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड एक सेपरेट लॉव बनाया गया है है इल्लीगल है, इंकम टैक्स इंकम पे मरता है, वोसी पैसा पैसा करता है और पैसे पे मरता है, उसको कोई लेंद नहीं है, वो लीगल है या इल्लीगल है, डिसीजिजन दिया गया in the favor of T.A. कुरेशी, that yes, he can claim, अगर अपनी इंकम कंसिडर की है, तो लॉस क्लेम करने का भी हक है, T.A. कुरेशी जीत गए जज्जमेंट को, और तब से एक रूल बन गया, इंकम टैक्स has nothing to do with लीगल और इन लीगल, गांजा हिरोईन का दिंदा करके भी आपने पैसा कमाया, इंकम टैक्स को कोई लेंद निन नहीं, गां सुर्टेड हो गया, मालिक आदो के जीवन में, और यह मैं नहीं कह रहा, वो खुद यहीं जानते है, T.A. कुरेशी को सब पहचानते है, ध्यानते सुनिएगा, T.A. कुरेशी जज्जमेंट, दिमाग में फिट रखना है इस जजज्जमेंट को, के साहब, जज्जमेंट कह पहल के खिलेंगे, मैं आपको भी इसको भी लेक्टेगा, रुक जाना, राइट, सो अब आगे का स्ट्ग पिजानना चाहो, के हुआ कि इसके बात, अरि हाँ, हूआ, हुआ यह कीं कम टाक्स दिप्रॉटमेंट हा ता, इंकम टाक्स दिपार्टमेंट हा रा था, और जबज ऐसी आक्टिविटी को प्रमोट करना चाहरा होगा क्या नहीं डिपार्टमेंट गया आगे अगले साल बजट ठीक है क्या जज्जमेंट था जरा सुनिये और मजा आए अगा तो साहब दूनों हातों को जोड दीजेगा ताली बजाते वे ध्यांत सुनना पॉइंट यह था अ वी आर मेकिंग अन अमेंडमेंट इन सेक्शन थर्टी सेवन देट एक्सपेंस और लॉसस रिलेटेट तो इल्लीगल अक्टिविटी विल नॉट बी अलवड एस डिदक्शन आपको समझ माया है डिपार्ट्मेंट ने हारने के बाद क्या किया डिपार्ट्मेंट हारा था उन्होंने इल्लीगल इंकम को तो इंकम मना लिया और सेक्शन थर्टी सेवन ओफ इंकम टाक्स में जाकर के लिग दिया कि हम ना इसके खर्चे को ना इसके लॉसस को अलाव कर जिसने टिये कुरेशी जजमेंट देख करके खुश हुए थे आफ्टर दिस अमेंडमेंट मस्त एक नमबर हमार से हमारी इंकम भी लिली और अमेंडमेंड के नाम पे हमारी आमेंडमेंट के नाम पे हमारी एक्सेंस की भी बैंड वजा दी who is the ultimate winner income tax और हर बार ऐसा होता है मैं कितने judgment तुम्हें बता सकता हूँ जहाँ पर department हारा था और बाद में आया था amendment Vodafone case is one such case you know department हारा Vodafone case में भी और ultimately retrospective amendment ला दिया ultimately क्या ला लिया retrospective amendment ला लिया एक जन्ने अभी में से थोड़ी देर पहले पूचा था retrospective amendment का क्या होता है जब जब income tax department हारता है तब तब retrospective amendment आता है तब तब retrospective amendment आता है are you getting my point so जब भी पैसा मिले सबसे पहले सोनो क्या ये capital receipt है या revenue receipt है capital receipt किते प्रगार क्यों दिये चार loan, liability, capital, personally बताईए dividend कौन सीन कम हुई capital ये revenue revenue receipt मैं रस्ते से या रहा था भिलपुरी का रहा था अचानक 2000 रुपे का नोट मिला revenue receipt revenue receipt बरेबर है इसके बाद मैंने मेरा दात बेच मारा सोने का is it liable to tax तो आपने जो जवाब दिया था कि yes दात के उपर हम लेंगे विकाज ये गोल्ड है क्या आपको ये बाई डिफल्ट पता था रइट हाँ पर मैंने मेरा किडनी बेचा personal effect काई में आगया विटा personal effect मैंने मेरे घर का सोफा बेचा मैंने मेरे घर का टीवी बेचा पपा का स्कूटर बेचा बरतन बेचा पुराने कपड़ों के बदले में बरतन ले लिए है क्या है ये personal effects चल रहा है सबके सब येस लेकिन यही मैंने रहने वाला ही घर बेचा is it liable to revenue receipts उसके ओपरव taxability में आ जाएगा are you getting my point जितने example दियते हैं सबको समझ में आ रहे गा एक और example था बताइए मैंने के बीसी जुआ सट्टा ड्रीम इलेवन आई पील casino वाट्सोएवर रोडीज स्पिट्स विला बिग बॉस इन सब में पैसा कमाया है बताइए क्या होता है revenue receipt are they chargeable to tax या अब आपका फंडा बड़ा clear है या तो यह revenue receipt है या तो यह capital receipt है capital receipt are not chargeable to tax unless specified otherwise बड़ेबर है revenue receipt are always chargeable to tax अब इसमें हमारा को दिमाग नहीं लगाना ही है लीगल है illegal ऐसा क्यों टी ए कुरेशी Supreme Court judgment हमको दिमाग नहीं लगाना है है लीगल है या इलीगल है समझा रही है बात लिख दो आब हाँ handwriting अच्छी है ना मेरी नहीं ना thanks for appreciation receipt दो प्रकार की मैं dictate भी कर रहा हूं please दिखे receipt दो प्रकार की capital revenue receipt दो प्रकार की capital revenue capital receipt are not liable to tax unless specified capital receipt not liable to tax unless specified revenue receipt revenue receipt revenue receipt always chargeable to tax इनके चार एक्जामपल लोन लिएबिलिटी अ क्यापिटल परस्टनल इफेक्ट अ लोन लेबिलिटी अ क्यापिटल परस्टनल इफेक्ट प्रोबेबली आप देखोगे तो लाइबिलिटी में सब आ गया हमने सिर्फ अलग लग लिख लिखा है बाकी कुछ नहीं यह सब लियाबिलिटी के नहीं आ रहा है, लोन भी लियाबिलिटी, लोन भी, कैपितल भी लियाबिलिटी का पालत है exception refers capital gain, exception refers capital gain, example gold and immovable property जी सर, सवाल दापका सोनी के जगे चांदी का दात होता, तू क्या करते है, capital gain के अंदर में आएगा, हाला कि जवाब यह है, capital receipt नहीं माना जाता हाँ जी सर सर, income ही नहीं है, इसलिए tax नहीं लगेगा ऐसी कोई income है कै जिस पर tax नहीं लगता, सर बिल्कुल agriculture income income है पर tax नहीं लगता, इसके लाए जाता है, बहुत सारी income है ऐसे revenue receipt always chargeable to tax unless deduction or exemption is given, unless deduction or exemption is given, revenue receipt are always chargeable to tax unless deduction or exemption is given, unless deduction or exemption is given, company की, हाँ, capital जाइ रिजर्व्ट का पाट बंती है, these these do not go in capital, it is a part of reserves, नहीं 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 नहीं, नहीं नहीं, नहीं नहीं, बहुत सारे यां परसनाल इफक्त में money laundering is the wrong word, बहुत सारे tax planning हो सकता है, is the right word, right, हो सकता है, हो सकता नहीं, होता है, हाँ जी, अंटिक पेंटिंग जन कार्ज, यस, एंटिक पेंटिंग इस अ कैपिटल असेट, उसको बेचोगे, आएगा इंकम, हाला कि कार्ज जो है, अंटिक कार्ज को अगर आप बात कर रहे हो, तो पर्टिकूरलरी इसको जब आप सेल करते हैं, तो नहीं आता, रीजन विंग, क्यों तब तक कि इसका clarity नहीं आएगा, क्योंकि अपन एक एक आइटम पर discuss करते जाएंगे, तो यह बहुत लंबी चीज हो जाएगी, जैसे अभी अपन ने income के definition को एक cut shot में डाला, या तो यह है तो इधर डालना है, यह है तो इधर डालना है, वैसे ही बहुत सारी चीज आ सकती इसके अंदर में, और एक बात याद रखिये, anyone कोई जवाब दे सकता है, sources of income कितने हैं, five कौन कौन से, salary, house property, PGP, that is business and profession, capital gain and other sources, बहुत सारे बच्चे यह ही गलत है, sources of income are unlimited, they are, they are classified in five heads, sources of income are unlimited, these are classified in five heads, लिकेंगे उसको भी, यहां से हमें दो वर्ड और मिले, deduction, exemption, यहां से हमें दो वर्ड और मिले, आपको तो पता है, मैं average बच्च हो, मेरे को तो जब तक वर्ड नहीं क्लियर होगा, मैं आगे नहीं बढूँँगा, reduction क्या होता है, exemption क्या होता है, देखेंगे, इधर आईए, यहां लिखिये, heads of income, sources of income are unlimited, classified in five heads, सबसे पहला है, salary, दूसरा है, house property, जिसको हम प्यार से कहते हैं, hp, तीसरा है, profit and gains, profit and gains, from business or profession, जिसे हम प्यार से कहते हैं, pubg, sorry, pgbp, फोर्थ, capital gains, इसे हम प्यार से कहते हैं, cg, and page, income from, other sources, जिसको हम कहते हैं, ifos, of source, I.F.O.S. G.O.S. इनकम फ्रॉम अधर सूर्सेज आयए फोएस द्यान चे सुनिया अगर आदमी जॉब कर रहा है सालेरी कमा रहा है इनकम विल गो इंटो देस हैड कॉल्ड अस सैलेरी अगर घर किराय पर दिया है प्रिमाइस किराय पर दिया है रेंट आ रहा है एच पी आप बिजनस या प्रोफेशन में हैं पीजी बीप आपने अपना कैपिटल असेट उठा के सेल कर दिया फर एक्जामपल घर को सेल करके पैसा आया कैपिटल गेंज और जो इन चारों में नहीं आ रहा उसको डाल देना अधर सोर्सेज में एक रेसिडेरी हेड है जो क क्लासिफाय कर सकते हैं तो ठीक नहीं तो उठाओ और अधर सूर्सेज में डाल दो इसका नाम ही यही रखा गया है अधर सूर्सेज बाकी सूर्सेज से आई वाली इंकम येस हाँ जी प्रॉफिट और गेंस में डिफरेंस पीजी बीपी स्टार्ट होने पर पता चलेगा येस आज मैं आपको एक्स्प्लेइन कर दूँगा तो भी आपको समझ नहीं आएगा क्योंकि आपको सबसे पहले उतना उस पर्टिकुलर पार्ट पर मैचॉर करना पड़ेगा इनका भी कुश्चन रखा है कि भी रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट कैसे इंपक्ट करता है तो यह दूनों कुश्चन मेरे पास रखे है और आल फिलाल में सब्जेक में और थोड़ा सा मेचॉर होना पड़ेगा आपने को टी ए कुरेशी जज्मेंट टी ए कुरेशी Supreme Court judgment, income from illegal activity is also liable to tax, income from illegal activity is also liable to tax. आईगा, ने डिसक्रश्किया मने, is that done? तो I think बहुत सारा clear है, income के पार्ट को भी लेकर के, but क्या income income tax में defined है, answer is yes, the word income is defined in income tax section 2 sub section 24, सब्सक्राइब कुछ और क्लारिफिकेशन, बुक्स बंद कर दो खतम हो गया अचका लेक्चर, ठीक है, कुछ और चीजे जो हमें समझनी चीए, point number one, क्या हमें section number याद रखना है, answer is no, क्या हमें section number याद रखना, answer is no, याद हो जाएंगे, इसकी guarantee मेरी, इसकी guarantee मेरी, सर क्या हमें case law के नाम याद रखना है, no, याद हो जाएंगे, इसकी guarantee मेरी, बरे बरे, so, tensionally ना आपका exam में court करने की ज़रोग होता है, unlike law, law में जैसे आपको हर चीज court करने होती है, डीटी में वैसा काम नहीं होता, डीटी में application ज्यादा है, quoting कम है, right, अच्छा जी, दूसरी बात, कल सबके पास मेरे को calculator चीए, mandatory, scale चीए, pen चीए, क्योंकि कल हम tax पर जाएंगे, calculation of tax वाले word पर जाएंगे, तो कल वाला पार्ट तो बिल्कुल ही मिस करने की गलती मत करना, right, और तीसरा, जिनका admission नहीं हुआ है, प्लीज, रुको मेरे को पहले, at least कुछ work out करने है, तो एक द करूँगा, right, चलिए, यहां तक के clear है, पका, done, thank you so much guys, bye वलो अच्चो, any student, any kind of doubt, please ask, बाकि जिसका हो गया है, कोई डाउट निकलो, नाश्ता करो, दूसरे क्लास में जाना है, जिसका है, जल्दी से पूछो,